आगामी संघ एवं राज्य लोक सेवा आयोग प्रारंभिक परीक्षा हेतु विशेष हल प्रश्न, सामान्य अध्ययन। प्रश्न संख्या एक, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या से सही हैं? एक, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस एक मजदूर आंदोलन से उपजा है। दो, क्लारा जेटकिन ने 1910 में कोपेनहेगन में कामकाजी औरतों की एक इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस के दौरान अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाने का सुझाव दिया। तीन, इसे संयुक्त राष्ट्र संघ ने 1945 से मनाना शुरू किया। चार, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस की पहली थीम थी celebrating the past, planning for the future. नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। विकल्प ए, केवल एक और दो। विकल्प बी, केवल दो, तीन और चार। विकल्प सी, केवल एक, दो और चार। विकल्प डी, केवल एक और चार। सही उत्तर है विकल्प सी, केवल एक, दो और चार। उत्तर की व्याख्या। सबसे पहले 1909 में अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया गया था। क्लारा जेटकिन ने 1910 में कोपेनहेगन में कामकाजी औरतों की एक इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस के दौरान अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाने का सुझाव दिया। 1975 में महिला दिवस को आधिकारिक मान्यता उस वक्त दी गई थी जब संयुक्त राष्ट्र ने इसे वार्षिक तौर पर एक थीम के साथ मनाना शुरू किया। Celebrating the past, planning for the future अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस की पहली थीम थी। प्रश्न संख्या दो, पेट्रोलियम संरक्षण अनुसंधान संघ अर्थात पीसीआरए के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। एक, 1978 में एक गैर लाभकारी संगठन के तौर पर पीसीआरए का गठन भारत में अर्थव्यवस्था के विभिन्न क्षेत्रों में ऊर्जा दक्षता को प्रोत्साहन देने के लिए किया गया था। दो, पेट्रोलियम संरक्षण अनुसंधान संघ अर्थात पीसीआरए भारत सरकार के नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय के तत्वावधान में स्थापित एक पंजीकृत संस्था है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या से सही है? विकल्प ए केवल एक, विकल्प बी केवल दो, विकल्प सी एक और दो दोनों, विकल्प डी ना तो एक और ना ही दो। सही उत्तर है विकल्प ए केवल एक। उत्तर की व्याख्या। पेट्रोलियम संरक्षण अनुसंधान संघ अर्थात पीसीआरए भारत सरकार के पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्रालय के तत्वावधान में स्थापित एक पंजीकृत संस्था है। 1978 में एक गैर लाभकारी संगठन के तौर पर पीसीआरए का गठन भारत में अर्थव्यवस्था के विभिन्न क्षेत्रों में ऊर्जा दक्षता को प्रोत्साहन देने के लिए किया गया था। प्रश्न संख्या तीन, इंचियोन रणनीति के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें।
एक, ये एशिया और प्रशांत क्षेत्र में कार्बन उत्सर्जन को कम करने के लिए एक कार्य योजना है। दो, इस रणनीति के अंतर्गत इस क्षेत्र में विकलांगता समावेशी विकास लक्ष्यों को निर्धारित करना शामिल है। तीन, इसको 2012 में अपनाया गया था। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या से सही है? विकल्प ए केवल एक, विकल्प बी केवल दो और तीन, विकल्प सी एक, दो और तीन, विकल्प डी केवल तीन। सही उत्तर है विकल्प बी केवल दो और तीन। उत्तर की व्याख्या। एशिया और प्रशांत क्षेत्र आर्थिक एवं सामाजिक आयोग अर्थात एस्केप की सरकार 2013 से 2022 तक की अवधि के लिए निशक्त जनों के नए एशिया और प्रशांत दशक के लिए रूपरेखा तैयार करने के लिए 29 अक्टूबर से 2 नवंबर 2012 तक इंचियान कोरिया गणराज्य में एकत्रित हुई। इसमें निशक्त जनों के संगठन सहित सिविल सोसाइटी संगठनों के प्रतिनिधि शामिल हुए। इनके साथ अंतरशासकीय संगठन विकास निगम एजेंसियों तथा संयुक्त राष्ट्र समुदाय भी उपस्थित था। इंचियोन रणनीति का अंगीकरण दिव्यांगजनों के अधिकारों के लिए संयुक्त राष्ट्र संधि में वर्णित लक्ष्यों को अर्जित करने हेतु किया गया है। प्रश्न संख्या चार, डार्कनेट के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या से सही है? एक, इसका इस्तेमाल मानव तस्करी, मादक पदार्थों की खरीद और बिक्री, हथियारों की तस्करी जैसी अवैध गतिविधियों में किया जाता है। दो, डार्कनेट इंटरनेट का वो भाग है जिसे आमतौर पर प्रयुक्त किए जाने वाले सर्च इंजन से एक्सेस नहीं किया जा सकता। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या से सही है? विकल्प ए केवल एक, विकल्प बी केवल दो, विकल्प सी एक और दो दोनों, विकल्प डी ना तो एक और ना ही दो। सही उत्तर है विकल्प सी एक और दो दोनों। उत्तर की व्याख्या। इंटरनेट पर ऐसी कई वेबसाइटें हैं जो आमतौर पर प्रयोग किए जाने वाले गूगल, बिंग जैसे सर्च इंजनों और सामान्य ब्राउजिंग के दायरे से परे होती हैं। इन्हें डार्कनेट कहा जाता है। सामान्य वेबसाइटों के विपरीत ये एक ऐसा नेटवर्क होता है जिस तक लोगों के चुनिंदा समूहों की पहुँच होती है और इस नेटवर्क तक विशिष्ट ऑथराइजेशन प्रक्रिया, सॉफ्टवेयर और कॉन्फ़िगरेशन के माध्यम से ही पहुँचा जा सकता है। प्रश्न संख्या पाँच, निम्नलिखित में से कौन से कारकों की सहायता से भारतीय कृषकों द्वारा अपनाए गए कृषि नव प्रवर्तनों की व्याख्या की जा सकती है? एक, कृषि उद्यम वृत्ति। दो, विस्तार अभिकरणों द्वारा प्रयत्न। तीन, मूल्य प्रोत्साहन।
विकल्प ए, एक और दो, विकल्प बी, दो और तीन, विकल्प सी, एक और तीन, विकल्प डी, एक, दो और तीन। सही उत्तर है विकल्प सी, एक तथा तीन। उत्तर की व्याख्या। देश में हरित क्रांति का व्यापक प्रभाव दृष्टिगत रखते हुए इस व्यवस्था को लागू किया गया था, लेकिन पूर्व में ये व्यवस्था कुछ राज्यों तक सीमित होकर रह गई। परिणाम स्वरूप जो लक्ष्य निर्धारित किया गया था उसे तो पूर्ण रूप से प्राप्त नहीं किया जा सका, लेकिन ये अवश्य हुआ कि इससे किसानों में जागरूकता आई और धीरे-धीरे उन्होंने भी नवीन कृषि आदायों का उपयोग करना आरंभ किया, जिससे कृषि क्षेत्र में नव प्रवर्तन की स्थिति का संचार हुआ तथा देश खाद्यान्न के क्षेत्र में न केवल आत्मनिर्भर अपितु विश्व में एक निर्यातक के रूप में भी अपना स्थान बनाने में सफल हुआ। प्रश्न संख्या छह। हाल ही में समाचारों में रहे राष्ट्रीय फार्मास्यूटिकल प्राइसिंग अथॉरिटी के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या से सही हैं? एक, राष्ट्रीय फार्मास्यूटिकल प्राइसिंग अथॉरिटी अर्थात एनपीपीए का गठन 29 अगस्त उन्नीस सौ सत्तानवे को फार्मास्यूटिकल विभाग, रसायन और उर्वरक मंत्रालय के एक संलग्न कार्यालय के रूप में किया गया था। दो, एनपीपीए डीपीएसओ 2013 की अनुसूची एक के तहत अधिसूचित सभी ड्रग्स को उच्चतम मूल्य प्रदान करता है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या से सही है? विकल्प ए, केवल एक, विकल्प बी, केवल दो, विकल्प सी, एक और दो दोनों, विकल्प डी, ना तो एक और ना ही दो। सही उत्तर है विकल्प सी, एक और दो दोनों। उत्तर की व्याख्या। नीति आयोग के तहत दवाओं के मूल्य नियंत्रण के संबंध में गठित समिति अब दवाओं का मूल्य नियंत्रण करेगी, जिसका निर्धारण पहले राष्ट्रीय फार्मास्यूटिकल मूल्य निर्धारण प्राधिकरण अर्थात एनपीपीए द्वारा किया जाता था। राष्ट्रीय फार्मास्यूटिकल प्राइसिंग अथॉरिटी अर्थात एनपीपीए का गठन 29 अगस्त उन्नीस सौ सत्तानवे को फार्मास्यूटिकल विभाग, रसायन और उर्वरक मंत्रालय के एक संलग्न कार्यालय के रूप में दवाओं के मूल्य निर्धारण और सस्ती कीमतों पर दवाओं की उपलब्धता सुनिश्चित करने के लिए एक स्वतंत्र नियामक के रूप में भारत सरकार के एक संकल्प के साथ किया गया था। प्रश्न संख्या सात। हाल ही में भारत के परियोजना प्रमुख द्वारा जानकारी दी गई है कि फ्रांस के कराहाश में तैयार किए जा रहे दुनिया के सबसे बड़े परमाणु संलयन रिएक्टर में भारत ने अपना 50 प्रतिशत योगदान को पूरा कर लिया है।
अंतर्राष्ट्रीय थर्मोन्यूक्लियर प्रायोगिक रिएक्टर प्रोजेक्ट के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। एक, भारत ने आईटीईआर परियोजना के लिए क्रायोस्टेट यानी एक तरीके का रेफ्रिजरेटर तैयार किया है। दो, इस परियोजना में भारत समेत सात सदस्य अमेरिका, रूस, दक्षिण कोरिया, चीन, जापान और यूरोपीय संघ शामिल हैं। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या से सही है? विकल्प ए, केवल एक। विकल्प बी, केवल दो। विकल्प सी, एक और दो दोनों। विकल्प डी, ना तो एक और ना ही दो। सही उत्तर है विकल्प सी, एक और दो दोनों। उत्तर की व्याख्या आईटीईआर प्रोजेक्ट दुनिया की सबसे बड़ी शोध परियोजनाओं में से एक है, जिसके तहत संलयन शक्ति के वैज्ञानिक और तकनीकी व्यवहार्यता पर काम किया जा रहा है। लिटिल सन के नाम से जाने जाने वाले इस प्रोजेक्ट को इंटरनेशनल थर्मोन्यूक्लियर एक्सपेरिमेंटल रिएक्टर यानी आईटीईआर कहा जाता है। आईटीईआर प्रोजेक्ट की शुरुआत वर्ष 2013 में फ्रांस के कराहाश में की गई थी, जिसके लिए सभी सदस्य देशों ने इसके निर्माण में वित्तीय सहायता उपलब्ध कराई थी। प्रश्न संख्या आठ, फेम टू योजना के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। एक, फेम टू योजना एक अप्रैल 2019 से तीन वर्षों के लिए शुरू की गई थी, जो तात्कालिक फेम इंडिया वन का विस्तारित संस्करण है। दो, इस योजना का मुख्य उद्देश्य देश में इलेक्ट्रिक और हाइब्रिड वाहनों के तेजी से इस्तेमाल को बढ़ावा देना है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या से सही है? विकल्प ए, केवल एक। विकल्प बी, केवल दो। विकल्प सी, एक और दो दोनों। विकल्प डी, ना तो एक और ना ही दो। सही उत्तर है विकल्प सी, एक और दो दोनों। उत्तर की व्याख्या, सरकार ने देश में इलेक्ट्रिक वाहनों के विनिर्माण और उनके तेजी से इस्तेमाल को बढ़ावा देने के लिए फेम इंडिया योजना के दूसरे चरण को मंजूरी दी थी। कुल रुपए दस हजार करोड़ के परिव्यय वाली ये योजना एक अप्रैल 2019 से तीन वर्षों के लिए शुरू की गई थी, जो तत्कालिक फेम इंडिया वन का विस्तारित संस्करण है। फेम इंडिया वन योजना एक अप्रैल 2015 को लागू की गई थी। इस योजना का मुख्य उद्देश्य देश में इलेक्ट्रिक और हाइब्रिड वाहनों के तेजी से इस्तेमाल को बढ़ावा देना है। प्रश्न संख्या नौ, जम्मू कश्मीर में नया डोमिसाइल एक्ट लागू हो गया। केंद्र सरकार द्वारा जारी अधिसूचना के अनुसार जम्मू कश्मीर पुनर्गठन आदेश 2020 में कौन सा सेक्शन जोड़ा गया है, जिसके तहत राज्य या केंद्र शासित प्रदेश के निवासी होने की परिभाषा तय की गई है? विकल्प ए, सेक्शन वन ए, विकल्प बी, सेक्शन टू बी, विकल्प सी, सेक्शन थ्री ए, विकल्प डी, सेक्शन टू सी। सही उत्तर है विकल्प सी, सेक्शन थ्री ए। उत्तर की व्याख्या। केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर में 19 मई 2020 से नया डोमिसाइल एक्ट लागू हो गया। सरकार की ओर से जारी नोटिफिकेशन के मुताबिक जम्मू कश्मीर पुनर्गठन आदेश 2020 में सेक्शन 3ए जोड़ा गया है। इसके तहत राज्य या यूटी के निवासी होने की परिभाषा तय की गई है। नए डोमिसाइल नियमों के मुताबिक कोई व्यक्ति जो जम्मू कश्मीर में कम से कम 15 वर्ष से रह रहा है और दसवीं या बारहवीं का एग्जाम यहाँ के किसी संस्थान से पास कर चुका है तो वो जम्मू कश्मीर का निवासी कहलाने का हकदार होगा। जम्मू कश्मीर प्रशासन ने नए डोमिसाइल सर्टिफिकेट प्रोसीजर रूल्स 2020 को लागू कर दिया है। प्रश्न संख्या 10 विश्व बैंक ने हाल ही में गंगा पुनरुद्धार कार्यक्रम के लिए कितने करोड़ डॉलर की सहायता राशि मंजूर की है? विकल्प ए 40 करोड़ डॉलर, विकल्प बी 60 करोड़ डॉलर, विकल्प सी 70 करोड़ डॉलर, विकल्प डी 90 करोड़ डॉलर। सही उत्तर है विकल्प ए 40 करोड़ डॉलर। उत्तर की व्याख्या। विश्व बैंक ने सरकार के गंगा पुनरुद्धार कार्यक्रम के लिए अपने सहयोग का विस्तार किया है। विश्व बैंक ने हाल ही में गंगा पुनरुद्धार कार्यक्रम के लिए 40 करोड़ डॉलर या करीब रुपए 3000 करोड़ की सहायता मंजूर की है। इससे गंगा नदी के प्रदूषण को कम करने में मदद मिलेगी। विश्व बैंक ने कहा है कि इस सहायता से नदी बेसिन के प्रबंधन को मजबूत करने में मदद मिलेगी। प्रश्न संख्या 11 5 जून 2020 को विश्व पर्यावरण दिवस पर किस मंत्रालय ने आईकमिट अभियान की शुरुआत की? विकल्प ए, रेल मंत्रालय, विकल्प बी, विद्युत मंत्रालय, विकल्प सी, वित्त मंत्रालय, विकल्प डी, रसायन एवं उर्वरक मंत्रालय। सही उत्तर है विकल्प बी, विद्युत मंत्रालय। उत्तर की व्याख्या 5 जून 2020 को केंद्रीय विद्युत और नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार आर के सिंह ने विश्व पर्यावरण दिवस के अवसर पर आई कमिट अभियान की शुरुआत की। ये पहल ऊर्जा क्षेत्र के लिहाज से बेहतर भविष्य के निर्माण के विचार पर केंद्रित है। ईईएसएल द्वारा शुरू की गई इस पहल से सरकारों, कंपनियों और बहुपक्षीय और द्विपक्षीय संगठनों, थिंक टैंक और व्यक्तियों को एकजुट किया जा रहा है।
प्रश्न संख्या बारह। राष्ट्रीय स्वच्छ वायु कार्यक्रम के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। एक, इसका उद्देश्य देश भर में वायु प्रदूषण की समस्या को व्यापक तरीके से निपटाना है। दो, एनसीएपी का लक्ष्य निर्धारित समय सीमा में देश के सभी स्थानों पर निर्धारित वार्षिक औसत परिवेश वायु गुणवत्ता मानकों को पूरा करना है। तीन, ये किसी विशिष्ट लक्ष्य और समय सीमा का उल्लेख नहीं करता है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या से सही है? विकल्प ए केवल एक और तीन, विकल्प बी केवल दो और तीन, विकल्प सी केवल एक, विकल्प डी एक, दो और तीन। सही उत्तर है विकल्प डी एक, दो और तीन। उत्तर की व्याख्या। केंद्रीय पर्यावरण मंत्रालय ने 17 अप्रैल 2018 को वायु प्रदूषण को कम करने के लिए राष्ट्रीय स्वच्छ वायु कार्यक्रम का मसौदा जारी किया है। इसका उद्देश्य देश भर में वायु प्रदूषण की समस्या को व्यापक तरीके से निपटाना है। स्वच्छ वायु अभियान राष्ट्रीय राजधानी में प्रदूषण के स्तर में महत्वपूर्ण कटौती करने का एक गंभीर प्रयास है। एनसीएपी का मुख्य लक्ष्य निर्धारित समय सीमा में देश के सभी स्थानों पर निर्धारित वार्षिक औसत परिवेश वायु गुणवत्ता मानकों को पूरा करना है। पृष्ठ संख्या 126। प्रश्न संख्या तेरह। हाल ही में समाचारों में रहे पार्कर सोलर प्रोब पद किसे निर्दिष्ट करता है? विकल्प A, Parker solar probe ISRO द्वारा विकसित किया जा रहा यान है, जो मंगल ग्रह के वातावरण का अध्ययन करने के लिए प्रक्षेपित किया जाएगा। विकल्प B, Parker solar probe Bharat द्वारा विकसित सौर ऊर्जा के क्षेत्र में एक बड़ा कदम है। विकल्प सी, स्वास्थ्य सेवा सुधार क्षेत्र में डिजिटल स्वास्थ्य सेवाओं को प्राथमिकता दिए जाने के विषय पर अंतर्राष्ट्रीय समझौता है। विकल्प डी, पार्कर सोलर प्रोब अमरीकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा द्वारा विकसित किया जा रहा यान है, जो सूर्य के वातावरण, खासकर सौर तूफान का अध्ययन करने के लिए अगले साल प्रक्षेपित किया जाएगा। सही उत्तर है विकल्प डी, पार्कर सोलर प्रोब अमरीकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा द्वारा विकसित किया जा रहा यान है, जो सूर्य के वातावरण, खासकर सौर तूफान का अध्ययन करने के लिए अगले साल प्रक्षेपित किया जाएगा। उत्तर की व्याख्या। अमरीकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा ने अपने अगले यान पार्कर सोलर प्रोब में उड़ान संबंधी यंत्र लगाने का काम करीब करीब पूरा कर लिया है। इसके जरिए सूरज जैसे सितारों की जिंदगी और वहां होने वाली मौसमी घटनाओं की जरूरी सूचनाएं जुटाई जा सकेंगी।
इससे सूर्य पर बनने वाले सौर तूफ़ान, सोलर फ्लेयर्स और धरती पर प्रभावित होने वाली संचार सेवाओं को समझने में आसानी होगी। फिर इन सोलर फ्लेयर्स का अनुमान लगाना संभव होगा। प्रश्न संख्या चौदह। केंद्र सरकार द्वारा उच्च शिक्षण संस्थानों में इंफ्रास्ट्रक्चर विकसित करने हेतु एक नया funding model, revitalising infrastructure and systems in education, RISE की घोषणा की गई। इसके संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। एक, इसका उद्देश्य स्वास्थ्य संस्थानों सहित प्रमुख शैक्षणिक संस्थानों में अनुसंधान और संबंधित अवसंरचना में निवेश की गति को तेज करना है। दो, अगले चार वर्षों में रुपए सात हज़ार करोड़ के कुल कॉर्पस की घोषणा की गई। तीन 2022 तक शिक्षा में आधारभूत सुविधाओं और प्रणालियों को पुनः जानदार बनाने की पहल। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या से सही है? विकल्प ए, केवल एक और दो। विकल्प बी, केवल एक। विकल्प सी, केवल एक और तीन। विकल्प डी, केवल तीन। सही उत्तर है विकल्प सी, केवल एक और तीन। उत्तर की व्याख्या। एक फरवरी 2018 को वित्त मंत्री द्वारा बजट भाषण में अगले चार वर्षों में रुपए एक लाख करोड़ के कुल कॉर्पस के साथ 2022 तक शिक्षा में आधारभूत सुविधाओं और प्रणालियों को पुनः जानदार बनाने अर्थात राइज नामक एक बड़ी पहल की घोषणा की गई। इसका उद्देश्य स्वास्थ्य संस्थानों सहित प्रमुख शैक्षणिक संस्थानों में अनुसंधान और संबंधित अवसंरचनात्मक निवेश की गति को तेज करना है। प्रश्न संख्या पंद्रह क्यूआर कोड के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। एक क्यूआर कोड दो आयामी मैट्रिक्स मशीन द्वारा पढ़ा जाने वाला बारकोड है, जो काले और सफ़ेद वर्ग से बना है। दो क्यूआर कोड अधिकतम 20 अंकों को स्टोर कर सकता है। तीन, ये कोड स्मार्टफ़ोन के कैमरे द्वारा नहीं पढ़ा जा सकता है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या से कथन सही है? विकल्प ए, केवल एक और दो। विकल्प बी, केवल एक। विकल्प सी, केवल एक और तीन। विकल्प डी, एक, दो और तीन। सही उत्तर है विकल्प बी, केवल एक। उत्तर की व्याख्या। क्यूआर कोड सबसे पहले डेंसो वेव ने बनाए थे। उस समय इन कोड्स का इस्तेमाल वाहनों की बनावट के समय उनके पार्ट्स को ट्रैक किया जाता था। क्यूआर कोड अर्थात त्वरित प्रतिक्रिया कोड दो आयामी मैट्रिक्स मशीन द्वारा पढ़ा जाने वाला बारकोड है, जो काले और सफ़ेद वर्ग से बना है।
प्रश्न संख्या 16 बिग डाटा के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। एक, बिग डाटा में सभी क्षेत्र, व्यापार, सेहत, यातायात, समुदाय, खेल और बेशक ई कॉमर्स शामिल हैं। दो, बिग डाटा शब्द का मतलब वो डिजिटल डाटा जो सोशल नेटवर्क और सभी वेब मीडिया पर सर्कुलेट हो रहा है। इसमें वैसे डेटा भी शामिल हैं जो कनेक्टेड नेटवर्क के ज़रिए कंपनी के कस्टमर या संभावनाओं के ज़रिए जुटाए गए होते हैं। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या से सही है? विकल्प ए केवल एक, विकल्प बी केवल दो, विकल्प सी एक और दो दोनों, विकल्प डी ना तो एक और ना ही दो। सही उत्तर है विकल्प सी एक और दो दोनों। उत्तर की व्याख्या। बिग डाटा का मतलब है किसी कंपनी की साइट, डाटाबेस, सोशल नेटवर्क और क्यूरेटेड विश्लेषण से जुड़ी सारी जानकारियाँ और आंकड़े। इन सभी जानकारियों का विश्लेषण कंपनी को एक ऐसा अवसर प्रदान करता है जिसमें वो ग्राहकों और संभावनाओं के बारे में अधिक से अधिक जानकारी जुटा सकती है और साथ ही अपनी लागत और नवीनीकरण को अपने अनुकूल सेट कर सकती है। बिग डाटा में सभी क्षेत्र, व्यापार, सेहत, यातायात, समुदाय, खेल और बेशक ई कॉमर्स शामिल हैं। बिग डाटा का उपयोग और विश्लेषण करके कंपनियाँ और पेशेवर अपने ग्राहकों या संभावनाओं के बारे में जानकारी इकट्ठा करते हैं। प्रश्न संख्या सत्रह। साइबर सुरक्षित भारत अभियान के उद्देश्यों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या से सही है? विकल्प ए, ये पहल विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्रालय की ओर से शुरू की गई है। विकल्प बी, इस अभियान के तहत साइबर अपराधियों को उचित सजा दिलाई जाएगी। विकल्प सी, बड़े पैमाने पर होने वाले विनाशकारी साइबर हमले में एक उत्प्रेरक का कार्य करेगा। विकल्प डी, इसके ज़रिए सरकार के सभी विभागों में मुख्य सूचना सुरक्षा अधिकारियों और अग्रिम पंक्ति के सूचना प्रौद्योगिकी कर्मचारियों में साइबर अपराध और क्षमता निर्माण के प्रति जागरूकता लाई जाएगी। सही उत्तर है विकल्प डी। इसके ज़रिए सरकार के सभी विभागों में मुख्य सूचना सुरक्षा अधिकारियों और अग्रिम पंक्ति के सूचना प्रौद्योगिकी कर्मचारियों में साइबर अपराध और क्षमता निर्माण के प्रति जागरूकता लाई जाएगी। उत्तर की व्याख्या। इलेक्ट्रॉनिक्स एवं सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय ने 19 जनवरी 2018 को निजी क्षेत्र के साथ मिलकर साइबर सुरक्षित भारत अभियान का शुभारंभ किया है।
देश में साइबर सुरक्षा को सशक्त बनाने के उद्देश्य से इस अभियान का शुभारंभ किया गया। साइबर सुरक्षित भारत साइबर सुरक्षा के क्षेत्र में पहला सरकारी निजी भागीदारी वाला कार्यक्रम है, जिसमें आईटी उद्योग की विशेषज्ञता का उपयोग किया जाएगा। सरकार का मुख्य लक्ष्य सभी विभागों में मुख्य सूचना सुरक्षा अधिकारियों और सूचना प्रौद्योगिकी कर्मचारियों को साइबर अपराध और कौशल विकास के प्रति जागरूक करना है। प्रश्न संख्या 18 डिजिटल पुलिस पोर्टल के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। एक, डिजिटल पुलिस पोर्टल की स्थापना केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो द्वारा की गई है। दो, इसका उद्देश्य अपराधों और अपराधियों का राष्ट्रीय ब्यौरा तैयार करना है। तीन, ये दिल्ली स्पेशल पुलिस स्थापना अधिनियम 1956 के अंतर्गत संचालित होती है। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। विकल्प ए केवल एक, विकल्प बी केवल एक और दो, विकल्प सी एक, दो और तीन, विकल्प डी केवल दो। सही उत्तर है विकल्प डी केवल दो। उत्तर की व्याख्या। 21 अगस्त 2017 को केंद्रीय गृह मंत्री राजनाथ सिंह ने सीसीटीएनएस परियोजना के तहत एक डिजिटल पुलिस पोर्टल का शुभारंभ किया, जिसका उद्देश्य अपराधों और अपराधियों का राष्ट्रीय ब्यौरा तैयार करना है। इसके अलावा ये पोर्टल नागरिकों को ऑनलाइन शिकायत पंजीकरण और पृष्ठभूमि सत्यापन का आग्रह जैसी सुविधाएँ देगा। सीसीटीएनएस पूरे राष्ट्रीय अपराध एवं अपराधी ब्यौरे पर पूरे भारत में खोजने में मदद करेगा और इस ब्यौरे तक देश भर में जाँच अधिकारियों द्वारा पहुँचा जा सकता है। प्रश्न संख्या 19 निम्नलिखित ग्रंथों पर विचार करें। एक, शतपथ ब्राह्मण। दो, बृहदारण्यक उपनिषद। तीन, आचारांग सूत्र। चार, विनय पिटक। उपर्युक्त में से कौन सा या से वैदिक साहित्य से संबंधित नहीं है? विकल्प ए, केवल चार। विकल्प बी, एक और दो। विकल्प सी, दो और तीन। विकल्प डी, तीन और चार। सही उत्तर है विकल्प डी, तीन और चार। उत्तर की व्याख्या। शतपथ ब्राह्मण। यजुर्वेद के दो भाग हैं, शुक्ल यजुर्वेद या वाजसनेयी संहिता तथा कृष्ण यजुर्वेद। शुक्ल यजुर्वेद के एकमात्र ब्राह्मण ग्रंथ शतपथ ब्राह्मण में आर्यों के प्राचीनतम दार्शनिक विचारों का संग्रह है। बृहदारण्यक उपनिषद। उपनिषदों में प्रमुख बृहदारण्यक उपनिषद आर्यों के प्राचीनतम दार्शनिक विचारों का संग्रह है।
आचारांग सूत्र। जैन धर्म की शिक्षाओं को आगम नामक ग्रंथ में संकलित किया गया है। जैन निगम में बारह अंग, बारह उपांग, दस प्रकीर्ण तथा छह छेद सूत्र हैं। इनमें सर्वाधिक महत्वपूर्ण अंग आचारांग सूत्र है, जिसमें जैन धर्म के नियमों का विवरण मिलता है। विनय पिटक। बौद्ध धर्म के प्रसिद्ध ग्रंथ विनय पिटक में उन नियमों का वर्णन है जिनका पालन बौद्ध भिक्षु करते थे। विनय पिटक सुत्त, विभंग, खंदक और परिवार में विभाजित था। प्रश्न संख्या 20 बौद्ध धर्म के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। एक, प्रतीत्य समुत्पाद को गौतम बुद्ध की शिक्षाओं का सार कहा जाता है। दो, महायान शाखा के अनुयायियों ने गौतम बुद्ध के मूल उपदेशों को स्वीकार किया। तीन, हीनयान के अनुयायियों ने बुद्ध की मूर्ति पूजा का प्रचलन शुरू किया। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या से सही है? विकल्प ए, केवल एक। विकल्प बी, केवल एक और तीन। विकल्प सी, केवल दो और तीन। विकल्प डी, उपर्युक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प ए, केवल एक। उत्तर की व्याख्या। प्रतीत्य समुत्पाद ही बौद्ध धर्म का मूल तत्व है। प्रतीत्य समुत्पाद अर्थात कारण कार्य की श्रृंखला। इस श्रृंखला के कई चक्र हैं जिन्हें बारह अंगों में बांटा गया है। अतः इस ब्रह्मांड को कोई चलाने वाला नहीं है, न ही कोई उत्पत्ति करता, क्योंकि उत्पत्ति कहने से अंत का भान होता है, तब न कोई प्रारंभ है और न अंत। भगवान बुद्ध के निर्वाण के मात्र सौ वर्ष बाद ही बौद्धों में मतभेद उभर कर सामने आने लगे थे। वैशाली में संपन्न द्वितीय बौद्ध संगीत में थेर भिक्षुओं ने मतभेद रखने वाले भिक्षुओं को संघ से बाहर निकाल दिया। अलग हुए इन भिक्षुओं ने उसी समय अपना अलग संघ बनाकर स्वयं को महासांगिक और जिन्होंने निकाला था उन्हें हीन सांगिक नाम दिया, जिसने कालांतर में महायान और हीनयान का रूप धारण कर लिया। कनिष्क के शासनकाल में बौद्ध धर्म का विभाजन हीनयान तथा महायान दो शाखाओं में हो गया। हीनयान शाखा के अनुयायियों ने गौतम बुद्ध के मूल उपदेशों को स्वीकार किया, जबकि महायान शाखा के अनुयायियों ने बुद्ध की मूर्ति पूजा का प्रचलन शुरू किया। महायान के भिक्षु मानते थे कि हीनयान के दोषों और अंतर्विरोधों को दूर करने के लिए बुद्ध द्वारा उपदेशित अद्वैतवाद की पुनः स्थापना की जानी चाहिए। अद्वैतवाद का संबंध वेद और उपनिषदों से है।
प्रश्न संख्या 21 चोलकालीन नटराज की मूर्तिकला के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। एक, नटराज की मूर्ति न केवल चोल काल में अपितु उससे पूर्व चालुक्य काल में भी बनाई गई। दो, नटराज की मूर्ति अर्धनारीश्वर का प्रतीक है। तीन, प्रभामंडल प्रकृति का प्रतीक है। चार, निचला दाहिना हाथ मोक्ष मार्ग को दर्शाता है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या से सही है? विकल्प ए, केवल एक और दो। विकल्प बी, केवल दो और तीन। विकल्प सी, केवल एक, दो और तीन। विकल्प डी, एक, दो, तीन और चार। सही उत्तर है विकल्प सी, केवल एक, दो और तीन। उत्तर की व्याख्या। नटराज शिव की प्रसिद्ध प्राचीन मूर्ति के चार भुजाएँ हैं। उनके चारों ओर अग्नि के घेरे हैं। मूर्ति प्रकाश के प्रभामंडल से घिरी है, जो समय के विशाल अंतहीन चक्र का प्रतीक है। उनका एक पांव से उन्होंने एक बौने को दबा रखा है एवं दूसरा पांव नृत्य मुद्रा में ऊपर की ओर उठा हुआ है। उन्होंने अपने पहले दाहिने हाथ में, जो कि ऊपर की ओर उठा हुआ है, डमरू पकड़ा हुआ है। डमरू की आवाज़ सृजन का प्रतीक है। इस प्रकार यहाँ शिव की सृजनात्मक शक्ति का द्योतक है। ऊपर की ओर उठे हुए उनके दूसरे हाथ में अग्नि है। यहाँ अग्नि विनाश का प्रतीक है। इसका अर्थ ये है कि शिव ही एक हाथ से सृजन करते हैं तथा दूसरे हाथ से विलय। उनका दूसरा दाहिना हाथ अभय या आशीष मुद्रा में उठा हुआ है, जो कि हमें बुराइयों से रक्षा करता है। प्रश्न संख्या 22 यक्षगान के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। एक, यक्षगान तमिलनाडु राज्य का लोक नृत्य है। दो, इसे आमतौर पर धान के खेतों में रात के समय प्रदर्शित किया जाता है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या से सही है? विकल्प ए केवल एक, विकल्प बी केवल दो, विकल्प सी एक और दो दोनों, विकल्प डी ना तो एक और ना ही दो। सही उत्तर है विकल्प बी केवल दो। उत्तर की व्याख्या, यक्षगान कर्नाटक राज्य का लोक नृत्य है। यक्षगान कर्नाटक का पारंपरिक नृत्य नाट्य रूप है, जो एक प्रशंसनीय शास्त्रीय पृष्ठभूमि के साथ किया जाने वाला एक अनोखा नृत्य रूप है। लगभग पाँच शताब्दियों की सशक्त नींव के साथ यक्षगान लोक कला के एक रूप के तौर पर मज़बूत स्थिति रखता है, जो केरल के कथकली के समान है। प्रश्न संख्या तेईस, संसार की समस्त प्राचीनतम भाषाओं में संस्कृत का सर्वोच्च स्थान है। संस्कृत साहित्य के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। एक, संस्कृत भाषा वैदिक और शास्त्रीय रूपों में विभाजित है।
दो, शास्त्रीय संस्कृत साहित्य समग्र रूप से पंथ निरपेक्ष रूप में है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या से सही है? विकल्प ए केवल एक, विकल्प बी केवल दो, विकल्प सी एक और दो दोनों, विकल्प डी ना तो एक और ना ही दो। सही उत्तर है विकल्प सी एक और दो दोनों। उत्तर की व्याख्या, संस्कृत भाषा वैदिक और शास्त्रीय रूपों में विभाजित है। महान महाकाव्य रामायण, महाभारत और पुराण शास्त्रीय युग का एक भाग हैं, लेकिन इनकी विशालता तथा महत्व के कारण इन पर अलग अलग चर्चा की जाती है और निसंदेह ये काव्य अर्थात महाकाव्य, नाटक, गीतात्मक काव्य, प्रेमाख्यान, लोकप्रिय कहानियाँ, शिक्षात्मक किस्से कहानियों, सूक्तिबद्ध काव्य, व्याकरण के बारे में वैज्ञानिक साहित्य, चिकित्सा विधि, खगोल विज्ञान, गणित आदि शामिल हैं। प्रश्न संख्या 24। पूर्व वैदिक और उत्तर वैदिक काल के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या से सही है? एक, पूर्व वैदिक काल में संयुक्त परिवार का विकास हुआ, जबकि उत्तर वैदिक काल में एकाकी परिवारों का अधिक विकास हुआ। दो, पूर्व वैदिक और उत्तर वैदिक काल में विवाह प्रायः अपने ही वर्ण में होते थे। तीन, उत्तर वैदिक काल में पूर्व वैदिक काल में होने वाले वस्तु विनिमय के स्थान पर मुद्राओं अर्थात सिक्कों का प्रचलन हुआ। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। विकल्प ए केवल एक, विकल्प बी केवल दो और तीन, विकल्प सी केवल एक और तीन, विकल्प डी एक दो और तीन। सही उत्तर है विकल्प सी केवल एक और तीन। उत्तर की व्याख्या, पूर्व वैदिक काल में विवाह प्रायः अपने ही वर्ण में होते थे, किंतु अंतर्जातीय विवाह भी हो जाते थे। उत्तर वैदिक काल में अंतर्जातीय विवाहों को घृणा की दृष्टि से देखा जाने लगा। प्रश्न संख्या 25। भारत का अपना एक समृद्ध समुद्री इतिहास रहा है और समुद्री क्रियाकलापों संबंधी बातों का उल्लेख सर्वप्रथम मिलता है। विकल्प ए ऋग्वेद में, विकल्प बी मैगस्थनीज के इंडिका में, विकल्प सी अमीर खुसरो के किरान उस सादेन में, विकल्प डी कौटिल्य के अर्थशास्त्र में। सही उत्तर है विकल्प ए ऋग्वेद में। उत्तर की व्याख्या, वैदिक साहित्य में नौकाओं, पोतों और समुद्री यात्राओं का उल्लेख कई बार आया है। अभिलेख की बात करें तो ऋग्वेद वो सबसे पुराना साक्ष्य है जिसके अनुसार वरुण समुद्र के देवता हैं और पोतों द्वारा प्रयोग किए जाने वाले महासागरीय मार्गों का उन्हें ज्ञान था।
पृष्ठ संख्या 127। प्रश्न संख्या 26। 1560 के दशक में अकबर दास्तान अमीर हमजा के चित्र निरूपण के साथ चित्रकला की मुगल शैली के निर्माण को संरक्षण देने लगा था, क्योंकि एक, अकबर ने चित्रकला में हुमायूं की अभिरुचि को वंशानुगत रूप में प्राप्त किया था। दो, अकबर विशेषतः पुस्तक चित्र निरूपण में अभिरुचि रखता था। तीन, अकबर चित्रकला में रुचि लेने के लिए अबुल फजल द्वारा प्रेरित हुआ था। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। विकल्प ए एक, दो और तीन सही है। विकल्प बी दो और तीन सही है। विकल्प सी एक और दो सही है। विकल्प डी एक और तीन सही है। सही उत्तर है विकल्प सी एक और दो सही है। उत्तर की व्याख्या। मुगल सम्राट हुमायूं चित्रकला का प्रेमी था और बाद में उसे महान चित्रकार अब्दुल समद और मीर सैयद से चित्रकला की प्रेरणा मिली। ये दोनों उसके साथ भारत आए। इन्हीं के नेतृत्व में अकबर के काल में चित्रकला को एक राजसी कारखाने के रूप में संगठित किया गया। देश के विभिन्न क्षेत्रों से बड़ी संख्या में चित्रकारों को आमंत्रित किया गया। अबुल फजल का चित्रकला में कोई विशेष योगदान नहीं था। प्रश्न संख्या 27। निम्नलिखित में से कौन सी एक घटना ने विनोबा भावे को भूदान आंदोलन को प्रारंभ करने को प्रेरित किया? विकल्प ए नालगोंडा घटना, विकल्प बी श्रीकाकुलम घटना, विकल्प सी नक्सलबाड़ी घटना, विकल्प डी मधुबनी घटना। सही उत्तर है विकल्प ए नालगोंडा घटना। उत्तर की व्याख्या। भूदान आंदोलन संत विनोबा भावे द्वारा सन 1951 में आरंभ किया गया स्वैच्छिक भूमि सुधार आंदोलन था। तेलंगाना के नालगोंडा जिले से 18 अप्रैल 1951 को विनोबा भावे ने इस आंदोलन की शुरुआत की थी। विनोबा भावे की कोशिश थी कि भूमि का पुनर्वितरण सिर्फ सरकारी कानूनों के जरिए नहीं हो, बल्कि एक आंदोलन के माध्यम से इनकी सफल कोशिश की जाए। प्रश्न संख्या 28। इत्तलाक एक प्रकार की हुंडी थी जिसकी सहायता से राजकीय सिपाही राज्य के राजस्व के अधिकारियों से अपना वेतन प्राप्त करने में समर्थ था की प्रथा चलाई थी। विकल्प ए इल्तुतमिश, विकल्प बी बलबन, विकल्प सी अलाउद्दीन खिलजी, विकल्प डी फिरोज शाह तुगलक।
सही उत्तर है विकल्प डी, फिरोज शाह तुगलक। उत्तर की व्याख्या, इत्तला के रूप में वेतन देने की प्रथा तुगलक काल में सुल्तान फिरोज शाह तुगलक ने प्रारंभ की। इसके अंतर्गत इत्तलाक नामा अर्थात नियुक्ति पत्र प्राप्त राजकीय सिपाही किसी राजस्व अधिकारी से अपना वेतन प्राप्त कर लेता था। फिरोज तुगलक की मृत्यु के पश्चात ये प्रथा आनुवंशिक हो गई, जो दिल्ली सल्तनत के पतन में महत्वपूर्ण एवं सहायक बनी। प्रश्न संख्या उनतीस। निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पानीपत के द्वितीय युद्ध में अकबर की सेना द्वारा पराजित हेमू। एक, आदिल शाह का सेनापति एवं मंत्री था। दो, जन्म से व्यापारी या बनिया था। तीन, आगरे का सूबेदार था। चार, सिकंदर शाह का सेनापति था। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या से सही है? विकल्प ए, एक और दो। विकल्प बी, एक, दो और तीन। विकल्प सी, दो और चार। विकल्प डी, केवल एक। सही उत्तर है विकल्प ए, एक और दो। उत्तर की व्याख्या, हेमू मध्यकालीन भारतीय इतिहास का प्रथम एवं इकलौता हिंदू शासक था, जिसने दिल्ली पर अधिकार किया एवं विक्रमादित्य की उपाधि ली। वो सूर शासक आदिल शाह का प्रधानमंत्री था, जो रेवाड़ी के धूसर वैश्य कुल में उत्पन्न हुआ था। प्रश्न संख्या तीस। अठारह के विद्रोह से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। एक, विद्रोहियों का कोई स्पष्ट राजनैतिक परिप्रेक्ष्य नहीं था। दो, जीनत महल ने अंग्रेजों से अपनी सुरक्षा के लिए संधि वार्ता की। तीन, विद्रोहियों को मौलवी अहमदुल्लाह द्वारा नेतृत्व प्रदान किया गया। चार, केंद्रीय नेतृत्व द्वारा विश्वासघात के कारण विद्रोही असफल हो गए। इनमें से कौन से कथन सही हैं? विकल्प ए, एक और चार। विकल्प बी, दो और चार। विकल्प सी, एक, दो और तीन। विकल्प डी, एक, दो और चार। सही उत्तर है विकल्प सी, एक, दो और तीन। उत्तर की व्याख्या, उनतीस मार्च अठारह सौ सत्तावन ईस्वी को बैरकपुर में विद्रोह का प्रारंभ मंगल पांडे नामक सैनिक द्वारा अपने एडजुटेंट की हत्या से प्रारंभ हुआ। लॉर्ड डलहौजी की व्यपगत नीति के शिकार राजाओं और जमींदारों ने भी अपने राज्य प्राप्ति के उद्देश्य से ही विद्रोह किए। अतः ये कहा जा सकता है कि विद्रोहियों का कोई राजनैतिक परिप्रेक्ष्य नहीं था।
प्रश्न संख्या इकतीस, निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? विकल्प ए, भारतीय संगीत के विकास के दौरान हिंदुस्तानी और कर्नाटक संगीत के रूप में दो उप भिन्न भिन्न शैलियाँ विकसित हुईं। विकल्प बी, सातवीं शताब्दी ईसा पूर्व में पहली बार कर्नाटक और हिंदुस्तानी संगीत का उल्लेख किया गया। विकल्प सी, संगीत की दोनों ही पद्धतियाँ एक समान मूल स्रोत से फली फूली। विकल्प डी, वर्ष चौदह में पुरंदरदास के आगमन से कर्नाटक संगीत के विकास में एक अत्यंत महत्वपूर्ण घटना घटी। सही उत्तर है विकल्प बी, सातवीं शताब्दी ईसा पूर्व में पहली बार कर्नाटक और हिंदुस्तानी संगीत का उल्लेख किया गया। उत्तर की व्याख्या, भारतीय संगीत के विकास के दौरान हिंदुस्तानी और कर्नाटक संगीत के रूप में दो उप भिन्न भिन्न शैलियाँ विकसित हुईं, जिसका उल्लेख चौदहवीं शताब्दी ईसा पूर्व में पाल शासनकाल के दौरान संगीतकारों द्वारा लिखित संगीत सुधाकर में पहली बार कर्नाटक और हिंदुस्तानी शब्दों के रूप में किया गया है। हिंदुस्तानी और कर्नाटक की दो भिन्न भिन्न प्रणालियाँ मुस्लिमों के आगमन के बाद प्रचलन में आईं, विशेष रूप से दिल्ली के मुगल शासकों के शासन के दौरान। प्रश्न संख्या बत्तीस, निम्नलिखित में से किसके मध्य 1731 ईस्वी में वर्णा संधि हुई थी? विकल्प ए, सतारा के शाहू छत्रपति तथा हैदराबाद के निजाम। विकल्प बी, कोल्हापुर के संभाजी छत्रपति तथा सतारा के शाहू छत्रपति। विकल्प सी, कोल्हापुर के संभाजी तथा ईस्ट इंडिया कंपनी। विकल्प डी, बाजीराव प्रथम तथा भोपाल के नवाब। सही उत्तर है विकल्प बी, कोल्हापुर के संभाजी छत्रपति तथा सतारा के शाहू छत्रपति। उत्तर की व्याख्या 1707 ईस्वी में खेड़ा के युद्ध में शाहू से पराजित ताराबाई अपने अल्पवयस्क शासक पुत्र शिवाजी द्वितीय के साथ कोल्हापुर चली गई, जहाँ शिवाजी द्वितीय की मृत्यु हो गई तथा उसका सौतेला भाई संभाजी कोल्हापुर की गद्दी पर बैठा। शाहू सतारा की गद्दी से मराठों का शासक घोषित हुआ, परंतु दोनों के संबंध मैत्रीपूर्ण नहीं थे। 1731 ईस्वी में दोनों के मध्य वर्णा की संधि संपन्न हुई, जिसके अनुसार शाहू ने संभाजी को वर्णा महल और दो तरफा के नाम से प्रसिद्ध कृष्णा और वर्णा के संगम के दक्षिण की ओर के जिले दुर्गों और चौकियों को सौंप दिए। रत्नागिरी के बदले में कोपल का दुर्ग भी संभाजी को दिया गया।
प्रश्न संख्या तैतीस। खेरवार अथवा सफाहर आंदोलन 1870 द्वारा उपदेशित एकेश्वरवाद तथा समाज सुधार परिवर्तित हो गया। विकल्प ए, जमींदारों के विरुद्ध हिंसक आंदोलन में। विकल्प बी, किराया कम करने हेतु कृषक आंदोलन में। विकल्प सी, भूराजस्व बंदोबस्त के विरुद्ध आंदोलन में। विकल्प डी, पृथक राज्य के लिए आंदोलन में। सही उत्तर है विकल्प सी, भूराजस्व बंदोबस्त के विरुद्ध आंदोलन में। उत्तर की व्याख्या, खेरवार अथवा सफाहर आंदोलन 1870 के दशक में भगीरथ के नेतृत्व में प्रारंभ हुआ। ये एक समाज सुधार आंदोलन था, जिसमें एकेश्वरवाद का प्रचार तथा समाज सुधार कार्य प्रारंभ हुआ। अपनी अंतिम स्थिति में इस आंदोलन ने अंग्रेजों के भूराजस्व बंदोबस्त के खिलाफ आंदोलन का रूप ले लिया। अंग्रेजों ने इस आदिवासी आंदोलन को 1870 के दशक में ही कुचल डाला। प्रश्न संख्या चौंतीस। निम्नलिखित में से सर्वप्रथम किसने बंगाल में ब्रिटेन की वस्तुओं के बहिष्कार का सुझाव दिया? विकल्प ए, अरविंद घोष का पत्र वंदे मातरम। विकल्प बी, कृष्ण कुमार मित्र की साप्ताहिक पत्रिका संजीवनी। विकल्प सी, मोतीलाल घोष की अमृत बाजार पत्रिका। विकल्प डी, सतीश चंद्र मुखर्जी की डॉन। सही उत्तर है विकल्प बी, कृष्ण कुमार मित्र की साप्ताहिक पत्रिका संजीवनी। उत्तर की व्याख्या, सर्वप्रथम बंगाल में ब्रिटेन की वस्तुओं के बहिष्कार का सुझाव कृष्ण कुमार मित्र की साप्ताहिक पत्रिका संजीवनी ने दिया। संजीवनी ब्रह्म समाजी पत्रिका थी। प्रश्न संख्या 35। भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के इतिहास में भारत छोड़ो आंदोलन बहुत ही महत्वपूर्ण है। इस आंदोलन से जुड़े नेताओं की गिरफ्तारी के लिए ब्रिटिश सरकार द्वारा कौन सा ऑपरेशन शुरू किया गया था? विकल्प ए, ऑपरेशन जीरो आवर, विकल्प बी, ऑपरेशन रंडर पेस्ट, विकल्प सी, ऑपरेशन थंडरबोल्ट, विकल्प डी, ऑपरेशन पीस। सही उत्तर है विकल्प ए, ऑपरेशन जीरो आवर। उत्तर की व्याख्या, भारत छोड़ो आंदोलन के नेताओं की गिरफ्तारी के लिए ब्रिटिश सरकार द्वारा बनाई गई योजना ऑपरेशन जीरो आवर बनाई गई थी। भारत छोड़ो आंदोलन 9 अगस्त 1942 ईस्वी को संपूर्ण भारत में राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के आह्वान पर प्रारंभ हुआ था। 9 अगस्त को सुबह में ही ऑपरेशन जीरो आवर के तहत गांधी, सरोजिनी नायडू और सरदार पटेल समेत कांग्रेस के सभी महत्वपूर्ण नेता गिरफ्तार कर लिए गए। प्रश्न संख्या 36। सूची फर्स्ट को सूची सेकंड के साथ सुमेलित करें तथा सही उत्तर का चुनाव करें। सूची फर्स्ट आंदोलन, ए दलित आंदोलन, बी नक्सलवादी आंदोलन, सी चिपको आंदोलन, डी एसएनडीपी आंदोलन। सूची सेकंड, नेता। एक, श्री नारायण गुरु। दो, एस एल बहुगुणा। तीन, चारू मजूमदार। चार, बी आर अंबेडकर. पाँच, स्वामी सहजानंद। कूट, विकल्प ए ए पाँच, बी दो, सी तीन, डी एक। विकल्प बी, ए चार, बी एक, सी दो, डी पाँच। विकल्प सी, ए चार, बी तीन, सी दो, डी एक। विकल्प डी, ए एक, बी तीन, सी चार, डी पाँच। सही उत्तर है विकल्प सी, ए चार, बी तीन, सी दो, डी एक। उत्तर की व्याख्या। भीमराव रामजी अंबेडकर बाबा साहेब के नाम से लोकप्रिय भारतीय विधिवेत्ता, अर्थशास्त्री, राजनीतिज्ञ और समाज सुधारक थे। उन्होंने दलित बौद्ध आंदोलन को प्रेरित किया और दलितों के खिलाफ सामाजिक भेदभाव के विरुद्ध अभियान चलाया। चारू मजूमदार भारत के एक क्रांतिकारी कम्युनिस्ट थे। धनी पारिवारिक कड़ियों को छोड़कर उन्होंने एक कठिन क्रांतिकारी जीवन को चुना। नक्सलवाद के जन्मदाता चारू मजूमदार माकपा के कार्यकर्ता थे। चिपको आंदोलन एक पर्यावरण रक्षा का आंदोलन है। ये भारत के उत्तराखंड राज्य, तब उत्तर प्रदेश का भाग था, में किसानों ने वृक्षों की कटाई का विरोध करने के लिए किया था। यह आंदोलन तत्कालीन उत्तर प्रदेश के चमोली जिले में सन 1973 में प्रारंभ हुआ। एक दशक के अंदर ये पूरे उत्तराखंड क्षेत्र में फैल गया। चिपको आंदोलन की एक मुख्य बात थी कि इसमें स्त्रियों ने भारी संख्या में भाग लिया था। इस आंदोलन की शुरुआत 1973 में भारत के प्रसिद्ध पर्यावरणविद सुंदरलाल बहुगुणा, कॉमरेड गोविंद सिंह रावत, चंडी प्रसाद भट्ट तथा श्रीमती गौरा देवी के नेतृत्व में हुई थी। नारायण गुरु और एसएनडीपी योगम के नेतृत्व में श्री नारायण गुरु और धर्म परिपालन की स्थापना की गई। 19वीं शताब्दी के उत्तरार्ध में इस संगठन ने इराव रीति रिवाजों के संस्कृतिकरण का अभियान छेड़ा। इसने स्कूल खोलने एवं सहकारी समिति चलाने जैसे धर्मनिरपेक्ष कार्यक्रम भी शुरू किए। प्रश्न संख्या सैंतीस। मोहम्मद गौरी के स्वर्ण सिक्कों पर प्रायः निम्नांकित का अंकन है। विकल्प ए, पूर्व भाग पर देवी लक्ष्मी और पृष्ठ भाग पर नागरी अक्षरों में उसका नाम। विकल्प बी, एक ओर कलिम और दूसरी ओर अरबी अक्षरों में उसका नाम। विकल्प सी, पूर्व भाग पर उसका नाम और पृष्ठभाग पर टकसाल का नाम एवं टंकण वर्ष। विकल्प डी, पूर्व भाग पर राशियों के चिन्ह और पृष्ठभाग पर फारसी अक्षरों में उसका नाम। सही उत्तर है विकल्प ए, पूर्व भाग पर देवी लक्ष्मी और पृष्ठभाग पर नागरी अक्षरों में उसका नाम।
उत्तर की व्याख्या, गोर शासक मोहम्मद गौरी, जिसने अपने सेवक कुतुबुद्दीन ऐबक को भारत का शासक बनाया था, के सिक्के स्वर्ण निर्मित थे। उसके एक भाग पर विष्णुपत्नी देवी लक्ष्मी और दूसरे भाग पर मोहम्मद साम नागरी अक्षरों में लिखा प्राप्त हुआ है। प्रश्न संख्या अड़तीस। अठारह के इंडियन काउंसिल एक्ट के विषय में निम्नांकित कौन से वक्तव्य सही हैं? एक, इसने सुप्रीम काउंसिल के लिए अतिरिक्त सदस्यों की संख्या अधिकतम 16, बंबई, मद्रास एवं बंगाल की लेजिस्लेटिव काउंसिल के लिए 20 और उत्तर पश्चिम प्रांतों एवं अवध के लिए 15 तक बढ़ा दी। दो, इसने विधान परिषदों अर्थात लेजिस्लेटिव काउंसिल के लिए सीधे चुनाव के सिद्धांत विषयक कांग्रेस की मांग को स्वीकार कर लिया। तीन, इसने विधान परिषदों अर्थात लेजिस्लेटिव काउंसिल के सदस्यों को बजट पर बहस करने का अधिकार प्रदान किया। चार, इसने विधान परिषदों अर्थात लेजिस्लेटिव काउंसिल के सदस्यों को सार्वजनिक हित के मुद्दों पर प्रश्न पूछने के अधिकार को स्वीकार किया। नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन करें। कूट, विकल्प ए, एक, दो और तीन, विकल्प बी, एक, तीन और चार, विकल्प सी, दो, तीन और चार, विकल्प डी, एक, दो और चार। सही उत्तर है विकल्प बी, एक, तीन और चार। उत्तर की व्याख्या 1861 ईस्वी में कौंसिल अधिनियम से भारतीय संतुष्ट नहीं थे। इसके साथ ही भारत सरकार भी गृह सरकार के विरुद्ध अपने अधिकारों में और अधिक वृद्धि चाहती थी। इसके लिए वो अधिक से अधिक भारतीयों को शासन में सम्मिलित कर लेना चाहती थी, जो उस समय की परिस्थिति में सरकार को आवश्यक लग रहा था। अंग्रेज़ व्यापारी अपने स्वार्थों की रक्षा के लिए कुछ प्रतिनिधित्व चाहते थे और यही कारण था कि वे व्यवस्थापिका सभा के सदस्यों की संख्या में वृद्धि चाहते थे। अतः भारत सरकार के सुझावों के अनुरूप अठारह ईस्वी के कानून का निर्माण किया गया। प्रश्न संख्या उनचालीस। निम्नलिखित में से किसने सर्वप्रथम चौदह सूफी संप्रदायों अथवा सिलसिलों का उल्लेख किया? विकल्प ए, बर्नी। विकल्प बी, खाफी खां। विकल्प सी, बदायूनी। विकल्प डी, अबुल फजल। सही उत्तर है विकल्प डी, अबुल फजल। उत्तर की व्याख्या। अबुल फजल ने आईने अकबरी में सोलहवीं शताब्दी तक में भारत में सक्रिय चौदह सूफी सिलसिलों का उल्लेख किया है। आईने अकबरी अबुल फजल द्वारा रचित अकबरनामा का ही एक भाग है। अबुल फजल मुगल बादशाह अकबर के दरबार का विद्वान व्यक्ति था। उसकी ये महान कृति भारत के परिचय के लिए महत्वपूर्ण है। इसे लेखक ने लगभग हिजरी 1006 अर्थात पंद्रह सौ सत्तानवे।
अट्ठानवे ईस्वी में समाप्त किया। इसमें हर एक सूबे, ज़िले और परगनों तक के आंकड़े दिए हुए हैं। तत्कालीन अन्य इतिहास ग्रंथों से ये इसकी एक विशेषता है। भारतीय इतिहास में आईन अकबरी कोरा इतिहास ही नहीं है। इसमें अकबरी युग के जीवन, समाज, राज्य व्यवस्था, संस्कृति आदि के बारे में बहुत सारी जानकारी मिलती है। प्रश्न संख्या चालीस। खेती को किस प्रकार से बढ़ावा देने के लिए विजयनगर राजाओं को याद किया जाता है? विकल्प ए, बाँध, तड़ाग, कुआँ आदि के निर्माण द्वारा। विकल्प बी, कृषि भूमि पर कर कम करके। विकल्प सी, कृषि उपज के लिए मंडी की सुविधाएँ देकर। विकल्प डी, सेना के लिए खाद्यान्न खरीद कर। सही उत्तर है विकल्प बी, कृषि भूमि पर कर कम करके। उत्तर की व्याख्या, विजयनगर के राजाओं ने कृषि को बढ़ावा देने के लिए भूकर में छूट के साथ ही सिंचाई के साधनों की उत्तम व्यवस्था एवं उत्पादों के विनिमय के लिए मंडियों की व्यवस्था की थी। बंजर भू विकास को बढ़ावा देने के लिए अनुदान की भी व्यवस्था की थी। प्रश्न संख्या इकतालीस, निम्नलिखित विदेशी यात्रियों पर विचार कीजिए। एक, निकोलो दी कोंती। दो, फेरहाओ नुनीज। तीन, बारबोसा। इन यात्रियों में से जिन्होंने विजयनगर समाज में सती प्रथा का विशद विवरण दिया है, वे हैं। विकल्प ए, दो और तीन, विकल्प बी, एक और दो, विकल्प सी, एक और तीन, विकल्प डी, एक, दो और तीन। सही उत्तर है विकल्प सी, एक और तीन। उत्तर की व्याख्या, देवराय प्रथम 1406 से 1422 ईस्वी के काल में भारत आए इतालवी यात्री निकोलो कोंटी 1420 ईस्वी अपनी पत्नी के साथ विजयनगर साम्राज्य में आया था और उसने सती प्रथा का विवरण दिया है। विरूपाक्ष द्वितीय 1466 से चौदह ईस्वी के काल में पुर्तगाली यात्री फेरहाओ नूनीज ने विजयनगर की यात्रा की एवं तत्कालीन समाज को अशांत एवं अराजकतापूर्ण माहौल वाला बताया। एडवार्डो बारबोसा 1516 ईस्वी में कृष्णदेवराय के काल में विजयनगर की यात्रा, उसने भी विजयनगर में सती प्रथा के प्रचलन का संकेत दिया है। पृष्ठ संख्या 128 प्रश्न संख्या 42 राज्यसभा के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। एक, काउंसिल ऑफ़ स्टेट्स, जिसे राज्यसभा भी कहा जाता है, की घोषणा सभापीठ द्वारा सभा में 23 अगस्त उन्नीस सौ चौवन को की गई थी।
दो, भारत में द्वितीय सदन का प्रारंभ भारत परिषद अधिनियम 1909 या माले मिंटो सुधारों से हुआ। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या से सही है? विकल्प ए केवल एक, विकल्प बी केवल दो, विकल्प सी एक और दो दोनों, विकल्प डी ना तो एक और ना ही दो। सही उत्तर है विकल्प ए केवल एक। उत्तर की व्याख्या, भारत में द्वितीय सदन का प्रारंभ 1918 के मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड प्रतिवेदन से हुआ। भारत सरकार अधिनियम 1919 में तत्कालीन विधानमंडल के द्वितीय सदन के तौर पर काउंसिल ऑफ स्टेट्स का सृजन करने का उपबंध किया गया, जिसका विशेषाधिकार सीमित था और जो वस्तुतः 1921 में अस्तित्व में आया। गवर्नर जनरल तत्कालीन काउंसिल ऑफ स्टेट्स का पदेन अध्यक्ष होता था। भारत सरकार अधिनियम 1935 के माध्यम से इसके गठन में शायद ही कोई परिवर्तन किए गए। प्रश्न संख्या तैतालीस, निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? विकल्प ए, राष्ट्रपति किसी भी समय अपने द्वारा जारी किए गए अध्यादेशों को वापस ले सकता है। विकल्प बी, जब संसद अथवा राज्य विधानमंडल के दोनों सदन या कोई एक सदन सत्र में न हो तथा कानून लागू करना अति आवश्यक हो गया हो। विकल्प सी, अध्यादेश का वही बल और प्रभाव होता है जो संसद द्वारा पारित अधिनियम का होता है। विकल्प डी, अध्यादेश मूल अधिकारों का अतिक्रमण कर सकते हैं। सही उत्तर है विकल्प डी, अध्यादेश मूल अधिकारों का अतिक्रमण कर सकते हैं। उत्तर की व्याख्या, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 123 के तहत देश के राष्ट्रपति को संसद के सत्रावसान की अवधि में अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्रदान की गई है और इन अध्यादेशों का प्रभाव व शक्तियां संसद द्वारा बनाए गए कानूनों के बराबर ही होती हैं, परंतु ये अल्पकालिक होती हैं। प्रश्न संख्या चवालीस, मौलिक अधिकारों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। एक, मौलिक अधिकार सभी भारतीयों के लिए नागरिक अधिकार सुनिश्चित करते हैं और सरकार को व्यक्तिगत स्वतंत्रता का अतिक्रमण करने से रोकने के साथ-साथ नागरिकों के अधिकारों की समाज द्वारा अतिक्रमण से रक्षा करने का दायित्व भी राज्य पर डालते हैं। दो, मौलिक अधिकार संपूर्ण नहीं होते तथा वे सार्वजनिक हितों की रक्षा के लिए आवश्यक उचित प्रतिबंधों के अधीन होते हैं। तीन, 1976 में संविधान में व्यापक संशोधन करते समय ये अनुभव किया गया कि संविधान में नागरिकों के मौलिक अधिकार का भी उल्लेख किया जाना चाहिए। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। विकल्प ए केवल एक, विकल्प बी केवल दो और तीन, विकल्प सी केवल एक और दो, विकल्प डी एक, दो और तीन।
सही उत्तर है विकल्प सी, केवल एक और दो। उत्तर की व्याख्या 1950 में लागू किए गए भारतीय संविधान में नागरिकों के केवल मौलिक अधिकारों का उल्लेख किया गया था। भारतीय संविधान में 1976 में व्यापक संशोधन करते समय मूल कर्तव्यों का समावेश किया गया था, न कि मौलिक अधिकारों का। स्वर्ण सिंह समिति की अनुशंसाओं के आधार पर बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 द्वारा अनुच्छेद इक्यावन क संविधान में जोड़ा गया तथा संविधान में 10 मौलिक कर्तव्य शामिल हुए। प्रश्न संख्या 45 निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन भारत के संविधान की चौथी अनुसूची का सही वर्णन करता है? विकल्प ए, इसमें जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन से संबंधित उपबंध अंतर्विष्ट हैं। विकल्प बी, इसमें संघ तथा राज्यों में शक्तियों के वितरण की रूपरेखा अंतर्विष्ट है। विकल्प सी, इसमें संविधान में सूचित भाषाएँ दी गई हैं। विकल्प डी, इसमें राज्यसभा में स्थानों के आवंटन से संबंधित जानकारी अंतर्विष्ट है। सही उत्तर है विकल्प डी, इसमें राज्यसभा में स्थानों के आवंटन से संबंधित जानकारी अंतर्विष्ट है। उत्तर की व्याख्या, भारतीय संविधान की चौथी अनुसूची में राज्यसभा अर्थात उच्च सदन के लिए प्रत्येक राज्य तथा संघीय प्रदेश से भेजे जाने वाले प्रतिनिधियों की संख्या को निर्धारित कर दिया गया है। संघ एवं राज्यों में शक्तियों के वितरण का उल्लेख सातवीं अनुसूची में है। संविधान में सूचित भाषाओं का उल्लेख आठवीं अनुसूची में है। जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन से संबंधित उपबंध पंचम एवं छठी अनुसूची में वर्णित है। प्रश्न संख्या छियालीस। प्रशासन में लोक समाज की भूमिका के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। एक, प्रशासन के स्वरूप पर सामाजिक सांस्कृतिक कारकों का काफी प्रभाव पड़ता है। दो, प्रशासन से ये आशा की जाती है कि वो सरकारी और अर्ध सरकारी अभिकरणों के माध्यम से समाज के कार्यों का संचालन करे, परंतु सामाजिक व्यवस्था बनाने के अलावा इसकी अन्य कोई भूमिका नहीं है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या से सही है? विकल्प ए केवल एक, विकल्प बी केवल दो, विकल्प सी एक और दो दोनों, विकल्प डी ना तो एक और ना ही दो। सही उत्तर है विकल्प सी एक और दो दोनों। उत्तर की व्याख्या, समाज की संस्कृति उसकी सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक संस्थाओं में प्रतिबिंबित होती है और समाज के मूल्यों द्वारा प्रशासन का व्यवहार प्रभावित होता है। प्रशासक भी समाज से आते हैं। वे स्कूल, परिवार, संघों, धर्म आदि जैसी सामाजिक संस्थाओं में सामाजिकरण की प्रक्रिया के दौरान अर्जित सामाजिक मूल्यों को अपने साथ लाते हैं। किसी भी समाज में प्रशासनिक व्यवहार उस समाज द्वारा पोषित मूल्यों से प्रभावित होता है।
प्रश्न संख्या सैतालीस। संविधान के तिहत्तरवें संशोधन में निम्नलिखित में से कौन कौन से उपबंध किए गए हैं? एक, मुख्य निर्वाचन आयुक्त के माध्यम से चुनाव करवाना। दो, राज्य शासन द्वारा कार्यों का न्यागमन। तीन, राज्य वित्त आयोग का सृजन। चार, त्रिस्तरीय भारतीय संघ की स्थापना। नीचे दिए गए कूट में से सही उत्तर चुनिए। विकल्प ए, एक और दो। विकल्प बी, दो और तीन। विकल्प सी, तीन और चार। विकल्प डी, दो, तीन और चार। सही उत्तर है विकल्प सी, तीन और चार। उत्तर की व्याख्या। संविधान के तिहत्तरवें संशोधन में पंचायती राज व्यवस्था को संघीय व्यवस्था की तीसरी इकाई के रूप में संवैधानिक मान्यता प्रदान की गई। इस संशोधन द्वारा संविधान में एक नया भाग नौ जोड़ दिया गया, जिसमें 12 अनुच्छेद 241 से दो सौ तिरपन हैं तथा एक नई अनुसूची ग्यारहवीं अनुसूची शामिल की गई। पंचायतों में स्वतंत्र एवं निष्पक्ष चुनाव कराने के लिए इस अधिनियम में अनुच्छेद 243 क के तहत प्रत्येक राज्य में एक राज्य निर्वाचन आयोग के गठन का प्रावधान किया गया है। प्रश्न संख्या 48। विभागीय स्थायी समिति के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। एक, स्थायी समिति बजट चर्चा के दौरान संसद को ज्यादा बेहतर ढंग से मदद करती है। दो, इस समिति का एक उद्देश्य संसद के प्रति कार्यपालिका की अत्यधिक जवाबदेही सुनिश्चित करना है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या से सही है? विकल्प ए केवल एक, विकल्प बी केवल दो, विकल्प सी एक और दो दोनों, विकल्प डी ना तो एक और ना ही दो। सही उत्तर है विकल्प डी ना तो एक और ना ही दो। उत्तर की व्याख्या। विभागीय स्थायी समितियों का गठन सन उन्नीस सौ तिरानवे में हुआ था। स्थायी समितियां निम्नलिखित तीन महत्वपूर्ण कार्य संपन्न करती हैं। समितियों को भेजे गए विधेयकों की समीक्षा करना, मंत्रालयों से संबंधित विशिष्ट विषयों का चयन करना और सरकार द्वारा कार्यान्वित किए जाने पर इनकी समीक्षा करना और विभागों के बजटीय खर्च की जांच करना। प्रश्न संख्या उनचास। मुख्यमंत्री के कार्य निम्नलिखित में से क्या-क्या हैं? एक, राज्य प्रशासन के संबंध में मंत्रिपरिषद के सभी निर्णयों की सूचना केंद्र सरकार को भेजना। दो, राज्य प्रशासन के संबंध में मंत्रिपरिषद के सभी निर्णयों को कार्यरूप देने के लिए जिलाधीशों को अनुदेश देना। तीन, राज्य प्रशासन के संबंध में मंत्रिपरिषद के सभी निर्णयों की सूचना राज्यपाल को देना। चार, विधि निर्माण के प्रस्ताव के संबंध में मंत्रिपरिषद के सभी निर्णयों को राज्यपाल को संप्रेषित करना।
नीचे दिए गए कूट में से सही उत्तर चुनिए। विकल्प ए, एक और दो, विकल्प बी, एक और चार, विकल्प सी, दो और तीन, विकल्प डी, तीन और चार। सही उत्तर है विकल्प डी, तीन और चार। उत्तर की व्याख्या, मंत्रिपरिषद के निर्णयों की राज्यपाल को सूचना देना मुख्यमंत्री का संवैधानिक कर्तव्य है, अनुच्छेद एक यदि राज्यपाल को किसी प्रशासकीय विभाग के प्रति कोई सूचना प्राप्त करनी है तो वो केवल मुख्यमंत्री के द्वारा ही प्राप्त कर सकता है। प्रश्न संख्या पचास। वित्त आयोग के कार्य के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। एक, भारत की संचित निधि से धन निकालने की अनुमति देना। दो, प्राप्त करों को राज्यों के भागों में बांटना। तीन, सहायता अनुदान के लिए राज्यों के आवेदनों पर विचार। चार, संघ सरकार तथा राज्य सरकारें बजट के प्रावधानों के अनुसार करों की उगाही कर रही हैं या नहीं, इसकी देखरेख करना तथा उस पर रिपोर्ट देना। इन कथनों में से कौन सा या से सही है? विकल्प ए, एक और दो, विकल्प बी, एक और चार, विकल्प सी, दो और तीन, विकल्प डी, तीन और चार। सही उत्तर है विकल्प सी, दो और तीन। उत्तर की व्याख्या। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 280 में वित्त आयोग की व्यवस्था की गई है। वित्त आयोग के निम्नलिखित कार्य हैं। करों के सभी बंटवारे और केंद्र एवं राज्यों के बीच करों का सही निर्धारण, केंद्र व राज्यों को प्रदान की जाने वाली सहायता राशि का निर्धारण, नगरपालिकाओं, पंचायतों के लिए नियमित राशि व संसाधनों का निर्धारण। ये सिफारिश राज्य वित्त आयोग की संस्तुति के आधार पर की जाएगी। ऐसे कार्य जो राष्ट्रपति द्वारा भेजे जाएं या निर्धारित हों। प्रश्न संख्या इक्यावन। राज्यपाल और मंत्रियों के बीच संबंध के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। एक, साधारणतया राज्यपाल और उसके मंत्रियों के बीच संबंध उसी प्रकार के हैं जैसे राष्ट्रपति और उसके मंत्रियों के हैं। दो, इसमें केवल एक महत्वपूर्ण अंतर है कि संविधान राष्ट्रपति को कोई कार्य अपने विवेकानुसार करने की शक्ति नहीं देता, जबकि राज्यपाल को कुछ कृत्य अपने विवेकानुसार करने का अधिकार है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या से सही है? विकल्प ए केवल एक, विकल्प बी केवल दो, विकल्प सी एक और दो दोनों, विकल्प डी ना तो एक और ना ही दो।
सही उत्तर है विकल्प सी, एक और दो, दोनों। उत्तर की व्याख्या, अनुच्छेद एक एक के अनुसार जिन बातों में इस संविधान द्वारा या इसके अधीन राज्यपाल से ये अपेक्षित है कि वो अपने कृत्यों या उनमें से किसी को अपने विवेकानुसार करे, उन बैटन को छोड़कर राज्यपाल को कृत्यों का प्रयोग करने में सहायता और सलाह देने के लिए एक मंत्रिपरिषद होगी। राज्यपाल की इस विवेकाधीन अधिकारिता के कारण बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम में अनुच्छेद एक एक में उस प्रकार का कोई संशोधन नहीं किया गया है, जैसा कि अनुच्छेद चौहत्तर एक में दिया गया है। जो कृत्य अपने विवेकानुसार करने के लिए राज्यपाल को सशक्त किया गया है, उनमें उसे ये अपेक्षा नहीं होगी कि वो मंत्रियों की सलाह के अनुसार काम करेगा या उनसे सलाह मांगेगा। प्रश्न संख्या बावन। मूल भारतीय संविधान में केवल आठ अनुसूचियों की व्यवस्था की गई थी, लेकिन वर्तमान संविधान में अनुसूचियों की संख्या बारह हो गई है। भारतीय संविधान की नौवीं अनुसूची परिवर्धित हुई। विकल्प ए, प्रथम संशोधन द्वारा। विकल्प बी, आठवें संशोधन द्वारा। विकल्प सी, नौवें संशोधन द्वारा। विकल्प डी, बयालीसवें संशोधन द्वारा। सही उत्तर है विकल्प ए, प्रथम संशोधन द्वारा। उत्तर की व्याख्या, आज़ादी के बाद नेहरू ने अपने समाजवादी कार्यक्रम के तहत भूमि सुधार और परिवहन व्यवस्था के राष्ट्रीयकरण आदि से संबंधित कई प्रगतिशील कानून बनाने शुरू किए, लेकिन संविधान के अनुच्छेद 31 एवं 19 एक एफ के अंतर्गत संपत्ति का अधिकार एक मौलिक अधिकार था, इसलिए न्यायालय इन कानूनों का पुनर्विलोकन कर इसे असंवैधानिक बता सकती थी। इसलिए इससे बचने के लिए संसद ने उन्नीस सौ इक्यावन में संविधान में पहला संशोधन किया तथा इसके द्वारा संविधान में नौवीं अनुसूची के रूप में एक नई अनुसूची को जोड़ दिया। प्रश्न संख्या तिरपन, निम्नलिखित कारणों में से कौन सा एक सही नहीं है? विकल्प ए, लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव प्रस्तुत करने के लिए ऐसे कारण जिन पर वो आधारित है देना आवश्यक है। विकल्प बी, लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव प्रस्तुत करने के लिए नियमों में ग्राह्यता की कोई शर्तें निर्धारित नहीं की गई हैं। विकल्प सी, यदि किसी अविश्वास प्रस्ताव को स्वीकृत कर लिया जाए तो इजाजत मिलने के 10 दिन के भीतर उस पर कार्यवाही करना अनिवार्य है। विकल्प डी, राज्यसभा किसी अविश्वास प्रस्ताव को ग्रहण करने के लिए सशक्त नहीं है।
सही उत्तर है विकल्प बी, लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव प्रस्तुत करने के लिए नियमों में ग्राह्यता की कोई शर्तें निर्धारित नहीं की गई हैं। उत्तर की व्याख्या, लोकसभा के प्रक्रिया तथा कार्य संचालन के नियम एक सौ अट्ठानवे में मंत्रिपरिषद में अविश्वास का प्रस्ताव प्रस्तुत करने हेतु प्रक्रिया निर्धारित की गई है। इस प्रकार के प्रस्ताव का सामान्य स्वरूप इस प्रकार है कि ये सभा मंत्रिपरिषद में विश्वास का अभाव प्रकट करती है। अविश्वास प्रस्ताव को किसी कारण पर आधारित होने की कोई आवश्यकता नहीं है। जब सूचना में कारण उल्लिखित होते हैं और उन्हें सभा में पढ़ा जाता है, तब भी वे अविश्वास प्रस्ताव का भाग नहीं बनते हैं। प्रश्न संख्या चौवन। भारत के राज्य क्षेत्र के भीतर स्वतंत्र तथा अबाध संचरण के अधिकार का प्रमुख उद्देश्य क्या है? एक, देश में पर्यटन उद्योग को बढ़ावा देना। दो, राष्ट्रीयता की भावना का विकास करना। तीन, प्रांतीयतावाद को समाप्त करना। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या से सही है? विकल्प ए, केवल एक। विकल्प बी, केवल एक और तीन। विकल्प सी, केवल दो और तीन। विकल्प डी, उपर्युक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प सी, केवल दो और तीन। उत्तर की व्याख्या, भारत के राज्य क्षेत्र के भीतर स्वतंत्र तथा अबाध संचरण के अधिकार का प्रमुख उद्देश्य राष्ट्रीयता की भावना का विकास करना तथा प्रांतीयतावाद को समाप्त करना है। प्रश्न संख्या पचपन। सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित करें तथा सूचियों के नीचे दिए गए कोड से सही उत्तर चुनिए। सूची फर्स्ट, संविधान की अनुसूची। ए चतुर्थ, बी षष्ठम, सी अष्टम, डी नवम। सूची सेकंड, विषय। एक, भूमि सुधार। दो, भाषा। तीन, राज्यसभा। चार, जनजातीय क्षेत्र। कूट। विकल्प ए ए एक, बी दो, सी तीन, डी चार। विकल्प बी, ए दो, बी तीन, सी चार, डी एक। विकल्प सी, ए तीन, बी चार, सी दो, डी एक। विकल्प डी, ए चार, बी दो, सी एक, डी तीन। सही उत्तर है विकल्प बी, ए दो, बी तीन, सी चार, डी एक। उत्तर की व्याख्या। चौथी अनुसूची में विभिन्न राज्यों से और संघ शासित प्रदेशों से राज्यसभा के सदस्यों का आवंटन किया गया है। छठी अनुसूची में असम, मेघालय और मिजोरम के जनजाति क्षेत्रों के शासन के बारे में उपबंध वर्णित है। आठवीं अनुसूची में हमारी 18 प्रादेशिक भाषाओं का उल्लेख है। नवीं अनुसूची संविधान के प्रथम संशोधन अधिनियम द्वारा जोड़ी गई। इसमें जोड़े गए भूमि सुधार अधिनियमों को न्यायिक छानबीन की अधिकारिता से हटाया गया है। पृष्ठ संख्या एक सौ उनतीस।
प्रश्न संख्या छप्पन, निम्न कथनों पर विचार करें और दिए गए कूट की सहायता से बताइए कि इनमें से कौन सही हैं। एक, संविधान में यूनियन ऑफ स्टेट शब्द प्रयुक्त हुआ है क्योंकि भारतीय राज्यों को अलग होने का अधिकार नहीं है। दो, एस के धर आयोग ने राज्यों के पुनर्गठन हेतु भाषा के आधार की अपेक्षा प्रशासनिक सुविधा को वरीयता दी थी। तीन, पंडित नेहरू, सरदार पटेल और पट्टाभि सीतारमैया की अध्यक्षता में कांग्रेस कमेटी राज्यों के पुनर्गठन में भाषाई आधार के पक्ष में नहीं थी। कूट विकल्प ए केवल एक, विकल्प बी केवल एक और दो, विकल्प सी केवल एक और तीन, विकल्प डी उपर्युक्त सभी। सही उत्तर है विकल्प बी केवल एक और दो। उत्तर की व्याख्या। भारतीय संविधान के प्रथम अनुच्छेद में कहा गया है कि भारत राज्यों का एक संघ होगा। भारतीय संविधान को भारत के राज्यों का संघ कहा गया है, लेकिन ये संघ शब्द संविधान में कहीं भी प्रयोग नहीं किया गया है। राज्यों का संघ इस शब्द का अर्थ है एक देश का नाम और दूसरा राज्य पद्धति का प्रकार। जीबीपी समिति के सदस्यों जवाहरलाल नेहरू, वल्लभ भाई पटेल, पट्टाभि सीतारमैया ने अप्रैल उन्नीस सौ उनचास में अपनी रिपोर्ट दी और इस रिपोर्ट में औपचारिक रूप से कहा कि राज्यों का पुनर्गठन प्रशासनिक आधार पर न होकर भाषाई आधार पर होना चाहिए। प्रश्न संख्या सत्तावन, कौन सा संवैधानिक संशोधन राज्यों से चुने जाने वाले लोकसभा के सदस्यों की संख्या बढ़ने से संबंधित है? विकल्प ए छठा और बाईसवां, विकल्प बी तेरहवां और अड़तीसवां, विकल्प सी सातवां और इकतीसवां, विकल्प डी ग्यारहवां और बयालीसवां। सही उत्तर है विकल्प सी सातवां और इकतीसवां। उत्तर की व्याख्या। संविधान के सातवें संशोधन द्वारा प्रथम अनुच्छेद में संशोधन करके राज्यों को चौदह राज्यों तथा छह संघ राज्य क्षेत्रों में पुनर्गठित किया गया है। इकतीसवां संशोधन द्वारा 1971 की जनगणना के आधार पर लोकसभा के सदस्यों की संख्या को 525 से बढ़ाकर 545 कर दिया गया है। प्रश्न संख्या अठावन, भारत के बारे में प्रथम और सबसे महत्वपूर्ण बात ये जानने की है कि वहाँ कोई भारतीय नहीं है और कभी कोई भारतीय नहीं था। उपर्युक्त कथन किसका है? विकल्प ए सर जॉन स्ट्रेचे, विकल्प बी डेविड लड्डन, विकल्प सी विंस्टन चर्चिल, विकल्प डी डायना एल एक। सही उत्तर है विकल्प ए सर जॉन स्ट्रेचे।
उत्तर की व्याख्या, एक ब्रिटिश भारतीय लोक सेवक सर जॉन स्ट्रेचे अपने प्रशिक्षु लोक सेवकों को संबोधित करते हुए कहा करते थे कि भारत के बारे में प्रथम और सबसे महत्वपूर्ण बात ये जानने की है कि वहाँ कोई भारतीय नहीं है और कभी कोई भारतीय नहीं था। प्रश्न संख्या उनसठ, निम्नलिखित में से किस एक की संस्तुति पर लोक उपक्रमों पर संसदीय समिति का गठन हुआ था? विकल्प ए, कृष्णा मेनन समिति। विकल्प बी, एपेलबी समिति। विकल्प सी, आकलन समिति। विकल्प डी, लेखा नियंत्रक एवं महालेखाकार। सही उत्तर है विकल्प ए, कृष्णा मेनन समिति। उत्तर की व्याख्या, कृष्णा मेनन समिति के प्रतिवेदन उन्नीस सौ अट्ठावन में लोक निगमों पर नियंत्रण के लिए एक प्रवर समिति की स्थापना की सिफारिश की गई। समिति ने अपने प्रतिवेदन में लोक उपक्रमों पर संसदीय समिति के गठन की मांग करते हुए कहा कि चूँकि वर्तमान समय में संसद का आकार सदस्यों की योग्यता और अपने व्यापक कार्यों को देखते हुए समयाभाव के कारण सार्वजनिक उपक्रमों पर प्रभावी नियंत्रण रखने में संसद अपनी असमर्थता प्रकट करती है। प्रश्न संख्या साठ, निम्नलिखित में से कौन सा एक वक्तव्य बंगाल में ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वैध शासन व्यवस्था को ठीक ठीक वर्णित करता है? विकल्प ए, कार्यपालिका और न्यायिक प्राधिकरण का पृथक्करण कर दिया गया। विकल्प बी, राजस्व संग्रहण का कार्य नायब नवाब को दिया गया, जबकि सैनिक मामले कंपनी ने अपने पास रखे। विकल्प सी, राजस्व प्रशासन तथा न्याय के प्रशासन का पृथक्करण कर दिया गया और ये क्रमशः ब्रिटिश और नवाब के नियंत्रण में रहे। विकल्प डी, नई व्यवस्था कृषि को प्रोत्साहित करने के लिए बनाई गई थी। सही उत्तर है विकल्प सी, राजस्व प्रशासन तथा न्याय के प्रशासन का पृथक्करण कर दिया गया, जबकि सैनिक मामले कंपनी ने अपने पास रखे। उत्तर की व्याख्या, ब्रिटिश गवर्नर लॉर्ड क्लाइव ने बंगाल में द्वैध प्रशासन लागू कर भारतीय शासन में एक नवीन युग का प्रारंभ कर दिया। उसने द्वैध शासन के अंतर्गत राजस्व प्रशासन को अपने हाथों में ले लिया तथा न्याय एवं दंड को नवाब के पास ही रहने दिया। सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी मीर जाफर की मृत्यु के पश्चात उनके अवयस्क पुत्र निजामुद्दौला गद्दी पर बैठे। ब्रितानियों को दीवानी का अधिकार प्राप्त होने से वे बंगाल के वास्तविक शासक बन चुके थे। उन्होंने न्याय, शांति एवं सुरक्षा की ज़िम्मेदारी नवाब पर छोड़ रखी। कर वसूलने की ज़िम्मेदारी ब्रितानियों ने अपने ऊपर ले ली। इस प्रकार बंगाल में द्वैध शासन की स्थापना हुई। प्रश्न संख्या इकसठ, इनर लाइन परमिट के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या से सही हैं?
एक, inner line permit eastern frontier विनियम 1873 के अंतर्गत जारी किया जाने वाला एक ट्रैवल डॉक्यूमेंट है। दो, फ़िलहाल ये नियम देश के उत्तर पूर्व में बसे तीन खूबसूरत राज्य मणिपुर, सिक्किम एवं नागालैंड में लागू हैं। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या से सही है? विकल्प ए केवल एक, विकल्प बी केवल दो, विकल्प सी एक और दो दोनों, विकल्प डी ना तो एक और ना ही दो। सही उत्तर है विकल्प ए केवल एक। उत्तर की व्याख्या, inner line permit eastern frontier विनियम 1873 के अंतर्गत जारी किया जाने वाला एक ट्रैवल डॉक्यूमेंट है। भारत में भारतीय नागरिकों के लिए बने इनर लाइन परमिट के इस नियम को ब्रिटिश सरकार ने बनाया था। बाद में देश की स्वतंत्रता के बाद समय समय पर फेरबदल कर इसे जारी रखा गया। फ़िलहाल ये नियम देश के उत्तर पूर्व में बसे तीन खूबसूरत राज्य मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश एवं नागालैंड में लागू हैं। इसके अलावा इसकी ज़रूरत सीमावर्ती राज्यों के उन स्थानों पर भी लागू होती है जहां की सीमा अंतर्राष्ट्रीय बॉर्डर से लगती है, जैसे कि लेह लद्दाख आदि में। प्रश्न संख्या बासठ, वेंचर कैपिटल के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। एक, तेज़ी से विकसित हो रही प्राइवेट कंपनियों के लिए वेंचर कैपिटल इक्विटी फाइनेंस का एक साधन है। दो, वेंचर कैपिटलिस्ट केवल फ़ायदे में हिस्सेदारी करता है, जोखिम में नहीं। तीन, वेंचर कैपिटलिस्ट कंपनी को व्यवहारिक सलाह और सहायता दे पाता है, जो इसी तरह की परिस्थितियों वाली दूसरी कंपनियों से मिले अनुभव पर आधारित होती हैं। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। विकल्प ए केवल एक, विकल्प बी केवल एक और दो, विकल्प सी एक, दो और तीन, विकल्प डी केवल एक और तीन। सही उत्तर है विकल्प डी केवल एक और तीन। उत्तर की व्याख्या, वेंचर कैपिटल लघु और मध्यम आकार की फर्मों के लिए खासकर व्यवसाय शुरू करने और व्यवसाय को विस्तार देने के लिए फाइनेंस के एक महत्वपूर्ण स्रोत के रूप में उभर रहा है। उद्यमी आमतौर पर अपने धन से और बैंकों से उधार लिए गए धन से व्यवसाय शुरू करते हैं। एक्सपेंशन के समय उनको धन जुटाने में कठिनाई होती है। लघु और मध्यम उद्यम विस्तार के लिए और कार्यशील पूंजी आवश्यकताओं के लिए परंपरागत रूप से बैंकों पर निर्भर रहते आए हैं। किंतु पिछले कुछ समय में मंदी के कारण गैर निष्पादक आस्तियों अर्थात एनपीए का जोखिम बढ़ जाने की वजह से बैंकों ने लघु एवं मध्यम उद्यमों को उधार देना कम कर दिया है।
प्रश्न संख्या तिरसठ। सौर कलंक या सौर धब्बे के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। एक, सौर कलंक सूर्य के प्रकाश मंडल की अस्थायी घटनाएँ हैं। दो, जब सूर्य के किसी भाग का ताप अन्य भागों की तुलना में कम हो जाता है तो धब्बे के रूप में दिखता है, इसे सौर कलंक कहते हैं। तीन, सौर सक्रियता दिखाने वाले कलंक औसतन हर 21 वर्ष बाद अपने चरम पर होते हैं। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। विकल्प ए केवल एक, विकल्प बी केवल एक और दो, विकल्प सी एक, दो और तीन, विकल्प डी केवल दो। सही उत्तर है विकल्प बी केवल एक और दो। उत्तर की व्याख्या, सौर कलंक सूर्य की सतह पर उभरने वाले गहरे रंग के धब्बे होते हैं। जब सूर्य के चुंबकीय क्षेत्र में हलचल मचती है और सतह पर आ जाती है, तब वो सौर कलंक के रूप में दिखाई देती है। ये सौर कलंक बनते बिगड़ते रहते हैं और कुछ सप्ताह से लेकर कुछ महीनों तक बने रह सकते हैं। ये गहरे रंग के इसलिए दिखाई देते हैं क्योंकि इनका तापमान आसपास के तापमान से कम होता है। उदाहरण के लिए, किसी बड़े सौर कलंक का तापमान सैंतीस सौ डिग्री सेल्सियस हो सकता है, जबकि उसके आसपास का तापमान 5500 डिग्री सेल्सियस हो सकता है। प्रश्न संख्या चौंसठ। वर्तमान समय में ओमेगा थ्री वसीय अम्ल शरीर का भार नियंत्रित रखने वालों के लिए विचारणीय है। ओमेगा थ्री वसीय अम्ल के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। एक, शाकाहारी व्यक्तियों में सर्वाहारी व्यक्तियों की तुलना में ओमेगा थ्री वसीय अम्ल की अत्यधिक कमी पाई जाती है। दो, राष्ट्रीय स्वास्थ्य संस्था द्वारा प्रत्येक सामान्य व्यक्ति को अपने भोजन में लगभग चार ग्राम ओमेगा थ्री वसीय अम्ल का प्रयोग करना चाहिए। तीन, ओमेगा थ्री बहुअसंतृप्त वसीय अम्ल है। चार, ओमेगा थ्री वसीय अम्ल युक्त भोजन ट्राइग्लिसराइड को कम करता है तथा कोलेस्ट्रॉल उच्च घनत्व अर्थात एचडीएल लिपिड को बढ़ाता है। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। विकल्प ए, दो तीन और चार, विकल्प बी एक दो और तीन, विकल्प सी दो और तीन, विकल्प डी उपर्युक्त सभी। सही उत्तर है विकल्प डी उपर्युक्त सभी। उत्तर की व्याख्या, ओमेगा थ्री बहुअसंतृप्त वसीय अम्ल हैं। इनमें एक से अधिक द्विबंध होते हैं। पौष्टिकता के अनुसार महत्वपूर्ण ओमेगा थ्री वसीय अम्ल अल्फा लिनोलेनिक एसिड, इकोसापेंटेनोइक अम्ल तथा डोकोसाहेक्सानोइक एसिड हैं। ये सभी बहुअसंतृप्त वसीय अम्ल हैं।
प्रश्न संख्या पैंसठ, भारत की सरकार किस निकाय के परामर्श के बाद न्यूनतम समर्थन मूल्य की घोषणा करती है? विकल्प ए, वित्त मंत्रालय, विकल्प बी, श्रम और रोज़गार मंत्रालय, विकल्प सी, खाद्य और सार्वजनिक वितरण विभाग, विकल्प डी, कृषि लागत और मूल्य आयोग। सही उत्तर है विकल्प डी, कृषि लागत और मूल्य आयोग। उत्तर की व्याख्या, किसी भी खाद्यान्न के लिए उत्पादन आवश्यकता और मूल्य एक दूसरे से संबंधित हैं। अगर उत्पादन बढ़ जाता है तो फ़सल की बिक्री मूल्य कम हो जाती है। अत्यधिक उत्पादन से कृषि उत्पादों के मूल्यों में भारी गिरावट को रोकने के लिए भारत सरकार मुख्य फ़सलों का एक न्यूनतम बिक्री मूल्य निर्धारित करती है, जो उस सत्र के लिए मान्य होता है। कृषि उत्पादों के मूल्यों में किसी तीव्र गिरावट को रोकने के लिए ये सरकार का एक सराहनीय हस्तक्षेप है। प्रश्न संख्या छियासठ, भारतीय जनजातीय सहकारी विपणन विकास संघ अर्थात ट्राइफेड के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, भारतीय जनजातीय सहकारी विपणन विकास संघ लिमिटेड ने स्नैपडील और अमेजन जैसे ई कॉमर्स प्लेटफॉर्मों से समझौता किया है, जो जनजातीय उत्पादों को अपने ग्राहकों को पेश करेंगे। दो, ट्राइफेड उद्योग मंत्रालय के तहत बहुराज्य सहकारी समिति है। तीन, ये मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव सोसाइटी अधिनियम उन्नीस सौ चौरासी के अंतर्गत कल्याण मंत्रालय द्वारा अगस्त उन्नीस सौ सतासी में स्थापित किया गया था। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। विकल्प ए केवल एक, विकल्प बी केवल एक और तीन, विकल्प सी एक दो और तीन, विकल्प डी केवल एक और दो। सही उत्तर है विकल्प बी केवल एक और तीन। उत्तर की व्याख्या, जनजाति समुदायों को उनके लघु वनोपज और लघु वन उत्पाद के लिए विपणन सहायता और लाभकारी मूल्य प्रदान करने और उन्हें शोषक निजी व्यापारियों एवं बिचौलियों से बचाने के मुख्य उद्देश्य के लिए भारतीय जनजातीय सहकारी विपणन विकास संघ लिमिटेड अर्थात ट्राइफेड की स्थापना उन्नीस सौ सत्तासी में भारत सरकार द्वारा की गई। बहुराज्य सहकारी समिति अधिनियम उन्नीस सौ चौरासी के अंतर्गत कार्यरत ये एक राष्ट्रीय स्तर की सर्वोच्च सहकारी संस्था है। प्रश्न संख्या सड़सठ, बॉर्डर प्रोटेक्शन ग्रिड अर्थात बीपीजी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या से सही है? एक, केंद्र सरकार पाकिस्तान से सटे राज्यों में घुसपैठ रोकने के लिए बॉर्डर सुरक्षा ग्रिड गठित करने की योजना बना रहा है। दो, बीपीजी देश की सीमा रेखा को सुरक्षित रखने का एक बहुआयामी एवं आसान तरीका है।
तीन, मुख्य सचिवों की अध्यक्षता वाली एक राज्य स्तरीय स्थायी समिति द्वारा बीपीजी की निगरानी आदि कार्य को संपन्न किया जाता है। चार, इस ग्रिड में इंटेलिजेंस एजेंसी, राज्य पुलिस, बीएसएफ एवं राज्य व केंद्र की अन्य एजेंसियाँ शामिल रहेंगी। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। विकल्प ए केवल एक और दो, विकल्प बी केवल दो, तीन और चार, विकल्प सी केवल एक, दो और चार, विकल्प डी केवल एक और चार। सही उत्तर है विकल्प बी केवल दो, तीन और चार। उत्तर की व्याख्या, उग्रवाद प्रभावित राज्यों के लिए गठित यूनिफाइड कमांड की तर्ज पर केंद्र अब बांग्लादेश से सटे देश के पूर्वी राज्यों में बांग्लादेश से घुसपैठ रोकने के लिए बॉर्डर सुरक्षा ग्रिड गठित करने की योजना बना रहा है। बॉर्डर सुरक्षा ग्रिड के तहत फ़िज़िकल बैरियर्स अर्थात फेंसिंग, नॉन फ़िज़िकल बैरियर्स अर्थात radar, camera, laser, night vision camera स्थापित किया जाएगा, जो राज्यों के मुख्य सचिव की निगरानी में सुरक्षा का कार्य देखेगा। पृष्ठ संख्या 130 प्रश्न संख्या अड़सठ। निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। एक, नासा मंगल ग्रह पर कार्य करने में सक्षम परमाणु विखंडन रिएक्टरों के निर्माण हेतु किलोपावर परियोजना संचालित कर रहा है। दो, भारत में पोखरण साइट पर इस प्रणाली का प्रदर्शन किया जाएगा। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या से सही है? विकल्प ए केवल एक, विकल्प बी केवल दो, विकल्प सी एक और दो दोनों, विकल्प डी ना तो एक और ना ही दो। सही उत्तर है विकल्प ए केवल एक। उत्तर की व्याख्या, नासा मंगल ग्रह पर कार्य करने में सक्षम परमाणु विखंडन रिएक्टरों के निर्माण हेतु 15 मिलियन डॉलर की एक परियोजना किलोपावर संचालित कर रहा है, जिसे किलोपावर नाम दिया गया है। लास वेगास के पास नेवादा नेशनल सिक्योरिटी साइट पर इस प्रणाली का प्रदर्शन किया जाएगा। प्रश्न संख्या उनहत्तर। न्योमा एयरफील्ड प्रोजेक्ट के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। एक, भारतीय वायुसेना ने लद्दाख में चीन की सीमा के पास न्योमा एयरफील्ड को पूर्ण एयरबेस बनाने का निर्णय लिया है। दो, वहाँ देश के सबसे अग्रिम पंक्ति के लड़ाकू विमान सुखोई को तैनात किए जाने की योजना है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या से सही है? विकल्प ए केवल एक, विकल्प बी केवल दो, विकल्प सी एक और दो दोनों, विकल्प डी ना तो एक और ना ही दो।
सही उत्तर है विकल्प सी, एक और दो दोनों। उत्तर की व्याख्या, भारतीय वायुसेना ने लद्दाख में चीन की सीमा से महज 23 किलोमीटर दूर न्योमा एयरफील्ड को पूर्ण एयरबेस बनाने का निर्णय लिया है और वहां देश के सबसे अग्रिम पंक्ति के लड़ाकू विमान सुखोई को तैनात किए जाने की योजना है। न्योमा की अग्रिम हवाई पट्टी को करीब चार दशक के अंतराल के बाद 2008 में सक्रिय किया गया और वहां भारतीय वायुसेना का परिवहन विमान ए एन थर्टी टू उतरा था। प्रश्न संख्या सत्तर, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। एक, साइबर अपराध को लेकर यूरोपीय परिषद की संधि, जिसे बुडापेस्ट संधि पत्र के नाम से जाना जाता है, साइबर अपराध के लिए व्यापक राष्ट्रीय कानून बनाने की दिशा में किसी भी देश के लिए एक मार्गदर्शिका हो सकती है। दो, इस कन्वेंशन में 116 सदस्य हैं। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या से सही है? विकल्प ए केवल एक, विकल्प बी केवल दो, विकल्प सी एक और दो दोनों, विकल्प डी ना तो एक और ना ही दो। सही उत्तर है विकल्प ए केवल एक। उत्तर की व्याख्या, बुडापेस्ट कन्वेंशन साइबर क्राइम पर एक कन्वेंशन है, जिसे साइबर अपराध पर बुडापेस्ट कन्वेंशन के नाम से जाना जाता है। यूरोपीय परिषद के मंत्रियों की समिति की ओर से 2001 में 109वें सत्र के में इस संधि को स्वीकार किया गया और 2004 से ये प्रभावी है। प्रश्न संख्या इकहत्तर, भौगोलिक संकेत अर्थात जीआई के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। एक, भौगोलिक संकेत के रूप में कार्य करने के लिए एक संकेत को किसी उत्पाद को किसी दिए गए स्थान के उद्भव के रूप में पहचानना चाहिए। दो, एक संरक्षित भौगोलिक संकेत धारक को उसी तकनीक के उपयोग से किसी व्यक्ति को उत्पाद बनाने से रोकने में सक्षम बनाता है जो उस संकेत के मानकों में निर्धारित है। तीन, वस्तुओं के भौगोलिक संकेत अर्थात पंजीकरण और सुरक्षा अधिनियम 1999 भारत में भौगोलिक संकेतों को अधिशासित करता है। उपर्युक्त कथन या कथनों में से कौन सा या से सही है? विकल्प ए एक, दो और तीन, विकल्प बी एक, तीन और चार, विकल्प सी दो और तीन, विकल्प डी उपर्युक्त सभी। सही उत्तर है विकल्प सी दो और तीन। उत्तर की व्याख्या, वस्तुओं के भौगोलिक संकेत अर्थात पंजीकरण और सुरक्षा अधिनियम 1999 में प्रदान किया गया है कि भौगोलिक संकेत का अर्थ है एक ऐसा संकेत जो वस्तुओं की पहचान जैसे कृषि उत्पाद, प्राकृतिक वस्तुएं या विनिर्मित वस्तुएं एक देश के राज्य क्षेत्र में उत्पन्न होने के आधार पर करता है।
जहाँ उक्त वस्तुओं की दी गई गुणवत्ता, प्रतिष्ठा या अन्य कोई विशेषताएँ इसके भौगोलिक उद्भव में अनिवार्यतः योगदान देती हैं। प्रश्न संख्या बहत्तर। दुनिया भर के बच्चों और नवजातों में गंभीर दस्त होने का सबसे सामान्य कारण रोटा वायरस है। रोटा वायरस के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। एक, रोटा वायरस एक दोहरे स्ट्रैंड वाला आरएनए वायरस है, जो रियो वायरस परिवार का है। दो, वायरस की आकृति एक धागे की तरह दिखाई देती है। तीन, रोटा वायरस विष्ठा मौखिक मार्ग अर्थात किसी संक्रमित व्यक्ति के अपशिष्ट से दूसरे व्यक्ति के मुँह में फैलता है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या से सही है? विकल्प ए केवल एक, विकल्प बी केवल दो और तीन, विकल्प सी एक, दो और तीन, विकल्प डी केवल एक और तीन। सही उत्तर है विकल्प डी केवल एक और तीन। उत्तर की व्याख्या रोटा वायरस एक दोहरे स्ट्रैंड वाला आरएनए वायरस है, जो रियो वायरस परिवार का है। इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से देखे जाने पर वायरस की आकृति एक पहिए की तरह दिखाई देती है, इसलिए इसका नाम रोटा रखा गया, जो पहिया के लिए लैटिन शब्द है। रोटा वायरस की अनेक किस्मों और उपकिस्मों के कारण मनुष्यों में रोग उत्पन्न होता है। रोटा वायरस संक्रमण का सबसे सामान्य लक्षण है पतला दस्त। इसके कारण बुखार, पेट का दर्द और उल्टी भी हो सकती है। रोटा वायरस विष्ठा मौखिक मार्ग अर्थात किसी संक्रमित व्यक्ति के अपशिष्ट से दूसरे व्यक्ति के मुँह में फैलता है। प्रश्न संख्या तिहत्तर। थोरियम के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। एक, परमाणु भट्टियों में थोरियम का प्रयोग यूरेनियम से ज़्यादा खतरनाक एवं असुरक्षित होता है। दो, थोरियम के अंतर्गत थेरियनाइट, एलेनाइट तथा मोजानाइट खनिजों को शामिल किया जाता है। तीन, थोरियम भी एक ऊर्जाशील पदार्थ है। दिए गए कथनों में से कौन से सत्य हैं? विकल्प ए, एक और दो, विकल्प बी, दो और तीन, विकल्प सी, एक और तीन, विकल्प डी, एक, दो और तीन। सही उत्तर है विकल्प बी, दो और तीन। उत्तर की व्याख्या, समस्त विश्व में थोरियम प्रचुर मात्रा में उपलब्ध है और ये पूरी पृथ्वी पर लगभग हर जगह उपलब्ध है। किसी परमाणु भट्टी में सक्रिय होने के दौरान इसकी कुछ रासायनिक और भौतिक विशेषताएँ होती हैं, जो इसे यूरेनियम से बेहतर बना देती हैं। परमाणु भट्टियों में थोरियम का प्रयोग यूरेनियम से अधिक सुरक्षित होता है। थोरियम के अंतर्गत थेरियनाइट, एलेनाइट तथा मोजानाइट खनिजों को शामिल किया जाता है।
प्रश्न संख्या चौहत्तर। आगम व भुगतान की दृश्य व अदृश्य मदें तथा अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय हस्तांतरण निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? विकल्प ए, व्यापार संतुलन। विकल्प बी, वार्षिक बजट। विकल्प सी, भुगतान संतुलन। विकल्प डी, आयात निर्यात दर। सही उत्तर है विकल्प सी, भुगतान संतुलन। उत्तर की व्याख्या, भुगतान संतुलन अर्थात बैलेंस ऑफ़ पेमेंट्स किसी देश तथा शेष दुनिया के बीच लेन देन का ब्यौरा होता है, यानी किसी समयावधि विशेष में अमुक देश ने बाकी दुनिया के साथ कितना लेन देन किया, इसका सार ही भुगतान संतुलन कहलाता है। ये अवधि आमतौर पर एक वर्ष की होती है। इसमें सौदों को दो मद पूंजी खाता अर्थात कैपिटल अकाउंट तथा चालू खाता अर्थात करंट अकाउंट में रखा जाता है। प्रश्न संख्या पिछहत्तर। क्रिप्टो करेंसी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। एक, इसकी शुरुआत साल 2017 में हुई थी। दो क्रिप्टो करेंसी को जमा करना माइनिंग कहलाता है। तीन, इसके इस्तेमाल और भुगतान के लिए क्रिप्टोग्राफी का उपयोग किया जाता है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या से सही है? विकल्प ए, केवल एक और तीन। विकल्प बी, केवल दो और तीन। विकल्प सी, केवल एक। विकल्प डी, एक, दो और तीन। सही उत्तर है विकल्प बी, केवल दो और तीन। उत्तर की व्याख्या क्रिप्टो करेंसी को ई मुद्रा या वर्चुअल मनी भी कह सकते हैं। ये नोटों की तरह नहीं होती है, केवल कंप्यूटर पर ही दिखाई देती है और सीधे आपकी जेब में नहीं आती। इसलिए इसे डिजिटल या वर्चुअल करेंसी कहा जाता है। इसे डिजिटल करेंसी भी कहते हैं। इसकी शुरुआत वर्ष 2009 में हुई थी। इसके इस्तेमाल और भुगतान के लिए क्रिप्टोग्राफी का उपयोग किया जाता है, इसलिए इसे क्रिप्टो करेंसी कहा जाता है। प्रश्न संख्या छिहत्तर। समाचारों में दिखाई देने वाले भुगतान बैंक अर्थात पेमेंट बैंक के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। एक, पेमेंट बैंक सेविंग्स डिपॉजिट स्वीकार करते हैं ताकि आप ट्रांजैक्शन में इनका इस्तेमाल कर सकें। दो, ये बैंक लोन नहीं देते हैं, पर फिक्स्ड डिपॉजिट अकाउंट खोल सकते हैं। तीन, इन बैंकों में जमा करने की अधिकतम सीमा रुपए पाँच लाख है। चार, पेमेंट बैंक सरकारी बॉन्ड्स में निवेश कर सकते हैं तथा ये मेन स्ट्रीम बैंक के अपने खाते में 25 प्रतिशत तक राशि जमा कर सकते हैं। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या से कथन सही है? विकल्प ए, केवल एक और दो।
विकल्प बी, केवल एक, दो और तीन। विकल्प सी, केवल एक और चार। विकल्प डी, केवल तीन और चार। सही उत्तर है विकल्प सी, केवल एक और चार। उत्तर की व्याख्या, भारतीय रिजर्व बैंक ने देश में बैंकिंग सेवाओं को घर घर पहुँचाने के लिए पेमेंट बैंकों को कारोबार करने की इजाज़त दी है। पेमेंट बैंकों को लॉन्च करने का मुख्य उद्देश्य small saving accounts holders, low income household, असंगठित क्षेत्र, प्रवासी मजदूरों और छोटे बिजनेसमैन को बैंकिंग सेवाओं से जोड़ना है। पेमेंट बैंकों को बड़ी रकम जमा के तौर पर स्वीकार करने की इजाज़त नहीं है। पेमेंट बैंक रुपए एक लाख तक केवल सेविंग्स पर और करंट डिपॉजिट स्वीकार कर सकते हैं। प्रश्न संख्या सतहत्तर। निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। एक, परमाणु ऊर्जा नियामक बोर्ड अर्थात एईआरबी ने पीने के पानी के लिए 60 पीपीबी यूरेनियम की एकाग्रता के लिए टीपिरमिबल रेडियोलॉजी की सीमा तय की है। दो, उच्च स्तर के यूरेनियम की मात्रा वाले पानी पीने से थायराइड कैंसर, रक्त कैंसर, अवसाद और अन्य गंभीर बीमारियाँ होने की संभावना प्रबल हो जाती है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या से सही है? विकल्प ए केवल एक, विकल्प बी केवल दो, विकल्प सी एक और दो दोनों, विकल्प डी ना तो एक और ना ही दो। सही उत्तर है विकल्प सी एक और दो दोनों। उत्तर की व्याख्या, यूरेनियम एक रेडियोधर्मी तत्व है। परमाणु ऊर्जा नियामक बोर्ड ने पीने के पानी के लिए 60 पीपीबी यूरेनियम की एकाग्रता के लिए टीपिरमिबल रेडियोलॉजी की सीमा तय की है। लोगों को सलाह दी जाती है कि वे स्रोतों से पानी का उपयोग न करें जहां यूरेनियम की मात्रा निश्चित सीमा से अधिक हो। उच्च स्तर के यूरेनियम की मात्रा वाले पानी पीने से मानव स्वास्थ्य में रेडियोलॉजिकल और रासायनिक जोखिम बढ़ते हैं। इससे थायराइड कैंसर, रक्त कैंसर, अवसाद और अन्य गंभीर बीमारियाँ हो सकती हैं। प्रश्न संख्या अठहत्तर। महासागरीय धाराओं को प्रभावित करने वाले कारक कौन से हैं? एक, पृथ्वी का गुरुत्व। दो, जलीय जीवों की उपस्थिति। तीन, जल की लवणता। चार, तापमान में भिन्नता। पाँच, स्थायी पवनें। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। विकल्प ए, दो, तीन और चार। विकल्प बी, तीन, चार और पाँच।
विकल्प सी, एक, दो और तीन। विकल्प डी, उपर्युक्त सभी। सही उत्तर है विकल्प बी, तीन, चार और पाँच। उत्तर की व्याख्या, महासागरों में धाराओं की उत्पत्ति कई कारणों से होती है, जिनमें पृथ्वी की घूर्णन गति, महासागरीय जल के तापमान, लवणता, घनत्व आदि में भिन्नता की उपस्थिति, वायुदाब एवं प्रचलित हवाएँ, वर्षा की मात्रा एवं वाष्पीकरण में भिन्नता आदि प्रमुख हैं। धाराओं की प्रवाह दिशा तथा गति पर सागरीय तली के उच्चावच, तटरेखा का आकार एवं दिशा, मौसमी परिवर्तन, पृथ्वी के घूर्णन की दिशा आदि का भी उल्लेखनीय प्रभाव पड़ता है। प्रश्न संख्या उनासी। भारत में खनिजों की खोज तथा मानचित्रीकरण के लिए कौन सा संगठन उत्तरदायी है? विकल्प ए, स्कूल ऑफ माइंस। विकल्प बी, सर्वे ऑफ इंडिया। विकल्प सी, मिनरल्स डेवलपमेंट कॉरपोरेशन। विकल्प D, geological survey of India. सही उत्तर है विकल्प D, geological survey of India. उत्तर की व्याख्या, भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण अर्थात geological survey of India Bharat सरकार के खान मंत्रालय के अधीन कार्यरत एक संगठन है। इसकी स्थापना अठारह सौ इक्यावन में हुई थी। जॉन मैकलेलैंड वर्ष 1848 में पहली बार अपनी रिपोर्ट में भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण शब्द का प्रयोग किया। सन अठारह सौ इक्यावन में भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण अर्थात जीएसआई की स्थापना मुख्यतः रेलवे के लिए कोयला भंडारों की खोज के लिए की गई थी। प्रश्न संख्या 80। राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या से सही हैं? एक, भारतीय रिजर्व बैंक ने कृषि कृष्ण कार्यों और तत्कालीन कृषि पुनर्वित्त और विकास निगम के पुनर्वित्त कार्यों के अंतरण द्वारा नाबार्ड 5 नवंबर 1982 को अस्तित्व में आया। दो, स्वर्गीय प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी ने 12 जुलाई 1982 को ये सेवा राष्ट्र को समर्पित की। तीन, सहभागिता, संधारणीयता और समानता पर आधारित वित्तीय और गैर वित्तीय सहयोगों, नवोन्मेषों, प्रौद्योगिकी और संस्थागत विकास के माध्यम से समृद्धि लाने के लिए कृषि और ग्रामीण विकास का संवर्धन। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। विकल्प ए केवल तीन, विकल्प बी केवल एक और दो, विकल्प सी एक, दो और तीन, विकल्प डी केवल दो और तीन। सही उत्तर है विकल्प ए केवल तीन। उत्तर की व्याख्या, शिवरामन समिति की सिफारिशों के आधार पर राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक अधिनियम 1981 को लागू करने के लिए संसद के एक अधिनियम के द्वारा 12 जुलाई 1982 को नाबार्ड की स्थापना की गई।
इंदिरा गांधी ने 12 जुलाई 1982 को नाबार्ड राष्ट्र को समर्पित किया। राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक एक ऐसा बैंक है जो ग्रामीणों को उनके विकास एवं आर्थिक रूप से उनकी जीवन स्तर सुधारने के लिए उनको ऋण उपलब्ध कराती है। पृष्ठ संख्या 131। प्रश्न संख्या इक्यासी। पूरे विश्व में 2 फरवरी को विश्व आर्द्रभूमि दिवस अर्थात वर्ल्ड वेटलैंड डे मनाया जाता है। आर्द्रभूमि दिवस का आयोजन आर्द्रभूमि की महत्वपूर्ण भूमिका के बारे में वैश्विक जागरूकता बढ़ाने के लिए किया जाता है। प्राकृतिक संतुलन में आर्द्रभूमियों की भूमिका के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। एक, आर्द्रभूमि पानी में मौजूद पोषक तत्वों को अपने में समा लेती है और सीधे नदी में जाने से रोकती है। दो, आर्द्रभूमि तलछट का काम करती है, जिससे बाढ़ जैसी प्राकृतिक आपदा को बढ़ावा देती है। तीन, आर्द्रभूमि भूजल स्तर को बढ़ाने तथा कचरे जल को साफ करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। विकल्प ए, केवल एक। विकल्प बी, केवल एक और तीन। विकल्प सी, केवल दो और तीन। विकल्प डी, एक, दो और तीन। सही उत्तर है विकल्प बी, केवल एक और तीन। उत्तर की व्याख्या। आर्द्र भूमियाँ हमारे लिए अत्यंत महत्वपूर्ण हैं। असल में आर्द्र भूमि की मिट्टी, झील, नदी, विशाल तालाब या किसी नमीयुक्त किनारे का हिस्सा होती हैं, जहां भरपूर नमी पाई जाती है। बाढ़ नियंत्रण में भी इनकी भूमिका महत्वपूर्ण होती है। आर्द्र भूमि तलछट का काम करती है, जिससे बाढ़ जैसी विपदा में कमी आती है। प्रश्न संख्या बयासी। वन पारिस्थितिकियों के मुख्य आधार होने के साथ साथ मानव की आजीविका के स्रोत भी हैं। वनों के संदर्भ में कौन सा कथन असत्य है? विकल्प ए, पर्वत के ढालों से वन काट देने पर नदियों का प्रवाह तीव्र हो जाता है एवं मिट्टी का अपरदन तेज हो जाता है। विकल्प बी, वनों के कट जाने से वर्षा कम होने लगती है तथा जलवायु शुष्क हो जाती है। विकल्प सी, वनों के काटने से मिट्टी का क्षरण थम जाता है। विकल्प डी, वनों का देश की जलवायु पर गहरा प्रभाव पड़ता है। सही उत्तर है विकल्प सी, वनों के काटने से मिट्टी का क्षरण थम जाता है। उत्तर की व्याख्या, वनों की कटाई की वजह से भूमि का क्षरण होता है, क्योंकि वृक्ष पहाड़ियों की सतह को बनाए रखने में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं तथा तेजी से बढ़ती बारिश के पानी में प्राकृतिक बाधाएं पैदा करते हैं। नतीजतन नदियों का जल स्तर अचानक बढ़ जाता है, जिससे बाढ़ आती है। वनों की कटाई के साथ जमीन के ऊपर उपजाऊ मिट्टी बारिश के पानी से उन जगहों पर बह जाती है जहां इसका इस्तेमाल नहीं किया जाता है।
प्रश्न संख्या तिरासी। भारतीय वन स्थिति रिपोर्ट को द्विवार्षिक रूप से भारतीय वन सर्वेक्षण द्वारा प्रकाशित किया जाता है। वर्ष उन्नीस सौ सतासी से जारी ये इस श्रेणी की सोलहवीं रिपोर्ट है। भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2019 के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। एक, भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2019 के अनुसार देश में कुल वन और वृक्षावरण देश के कुल भौगोलिक क्षेत्र का चौबीस दशमलव पाँच छह प्रतिशत है। दो, इसके अनुसार देश में वन और वृक्षावरण की स्थिति में वर्ष 2017 की तुलना में 5188 वर्ग किलोमीटर की वृद्धि हुई है। तीन, देश में कुल वनावरण कुल भौगोलिक क्षेत्र का इक्कीस दशमलव छह सात प्रतिशत है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या से कथन सही है? विकल्प ए केवल एक और दो, विकल्प बी केवल तीन, विकल्प सी केवल एक, विकल्प डी एक, दो और तीन। सही उत्तर है विकल्प डी एक, दो और तीन। उत्तर की व्याख्या 30 दिसंबर 2019 को केंद्रीय वन, पर्यावरण एवं जलवायु परिवर्तन मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने सोलहवीं भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2019 जारी की। इस रिपोर्ट के अनुसार देश में कुल वन और वृक्षावरण आठ लाख सात हजार दो सौ छिहत्तर वर्ग किलोमीटर है, जो कि देश के कुल भौगोलिक क्षेत्र का चौबीस दशमलव पाँच छह प्रतिशत है। इसके अनुसार देश में वन और वृक्षावरण की स्थिति में वर्ष 2017 की तुलना में 5188 वर्ग किलोमीटर की वृद्धि अर्थात शून्य दशमलव छह पाँच प्रतिशत हुई है। देश में कुल वनावरण सात लाख बारह हजार दो सौ उनचास वर्ग किलोमीटर है, जो कुल भौगोलिक क्षेत्र का इक्कीस दशमलव छह सात प्रतिशत है। प्रश्न संख्या चौरासी। पृथ्वी पर अन्य क्षेत्रों की अपेक्षा उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में सर्वाधिक जैव विविधता पाए जाने के प्रमुख कारण हैं। एक, इस क्षेत्र में जलवायु परिवर्तन का अपेक्षाकृत अबाधित रहना। दो, निम्न मौसमी परिवर्तन। तीन, इस क्षेत्र को अधिक सौर ऊर्जा की प्राप्ति। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। विकल्प ए केवल एक, विकल्प बी केवल दो और तीन, विकल्प सी एक, दो और तीन, विकल्प डी केवल तीन। सही उत्तर है विकल्प सी एक, दो और तीन। उत्तर की व्याख्या।
सर्वाधिक जैव विविधता उष्णकटिबंधीय एवं उप उष्णकटिबंधीय इलाकों में पाई जाती है। अयन वृत्तों अर्थात कर्क और मकर रेखाओं के मध्य स्थित क्षेत्र की जलवायु जो सामान्यतया उष्ण होती है, इस कटिबंध में अधिकांश महीनों में तापमान ऊँचा रहता है और अधिकांश वर्षा ग्रीष्मकाल में होती है। भूमध्य रेखा के निकट दैनिक तथा वार्षिक तापांतर लगभग नगण्य होता है, किंतु कर्क और मकर रेखाओं के पास ये अंतर अपेक्षाकृत बढ़ जाता है। प्रश्न संख्या पिचासी। हॉटस्पॉट के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। एक एक जैव विविधता वाला हॉटस्पॉट ऐसा जैविक भौगोलिक क्षेत्र है जिसे मनुष्यों से खतरा रहता है। दो, इस पद्धति के अंतर्गत संकटापन्न पादप एवं जंतुओं को उनके प्राकृतिक आवास में ही संरक्षित किया जाता है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या से सही है? विकल्प ए, केवल एक। विकल्प बी, केवल दो। विकल्प सी, एक और दो दोनों। विकल्प डी, न तो एक और न ही दो। सही उत्तर है विकल्प ए, केवल एक। उत्तर की व्याख्या, हॉटस्पॉट जैव विविधता वाले ऐसे क्षेत्र हैं जहाँ जैव विविधता के कई महत्वपूर्ण स्तर दिखाई पड़ते हैं, लेकिन मानवीय गतिविधियों के कारण इन जैव विविधताओं की स्थिति खतरनाक हो गई है। जैव विविधता विशेषज्ञ डॉक्टर नॉर्मन मायर्स ने सबसे पहले इन जैव विविधता हॉटस्पॉट को पहचाना और 1988 और 1990 में प्रकाशित अपने दो लेखों में इन्हें प्रस्तुत किया। प्रश्न संख्या छियासी। मैंग्रोव उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों के तटों पर उस स्थान पर उगने वाली वनस्पति को कहा जाता है, जहाँ ज्वार के समय समुद्र का खारा पानी भर जाता है। निम्नलिखित में से मैंग्रोव वनस्पति है। विकल्प ए, मैंगिफेरा इंडिका। विकल्प बी, फीकस रेलिजिलोसा। विकल्प सी, राइजोफोरा एना मलायाना। विकल्प डी, क्वेरकस इंकाना। सही उत्तर है विकल्प सी, राइजोफोरा एना मलायाना। उत्तर की व्याख्या, विश्व में सर्वाधिक सघन मैंग्रोव वन मलेशिया के तटवर्ती क्षेत्रों में पाए जाते हैं। भारत के मैंग्रोव वनों में लगभग 1600 वनस्पतियों एवं 3700 जीवों की पहचान की गई है। पश्चिम बंगाल का सुंदर वन क्षेत्र भारत का सबसे बड़ा मैंग्रोव क्षेत्र है। विश्व के कुल मैंग्रोव वनों का पाँच प्रतिशत भारत में उपलब्ध है। भारत में बयालीस वर्गों और 28 समूहों में मैंग्रोव की उनहत्तर प्रजातियाँ पाई जाती हैं। इनमें से 26 अंडमान और निकोबार क्षेत्र में एवं 18 प्रजातियाँ पूर्वी तट में पाई जाती हैं। भारत में मैंग्रोव की दो देशज प्रजातियाँ हैं। पहली राइजोफोरा एन्नामलाया, जो किपिचवरम तमिलनाडु में और दूसरी ओडिशा के भीतर कनिका क्षेत्र में पाई जाती है।
प्रश्न संख्या सतासी। अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन अर्थात इंटरनेशनल सोलर अलायंस के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या से सही है? एक, अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का शुभारंभ 2015 में पेरिस, फ्रांस में 21 पक्षों के यूएनएफ सीसीसी सम्मेलन अर्थात कोप 21 के अवसर पर किया गया था। दो, इसका उद्देश्य विश्व स्तर पर सौर ऊर्जा के विकास और इस्तेमाल को बढ़ावा देना है। तीन, ये सत्तर देशों का गठबंधन है, जहां पर वर्ष में कम से कम 240 दिनों का सूर्य का प्रकाश उपलब्ध होता है। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। विकल्प ए, केवल एक। विकल्प बी, केवल एक और दो। विकल्प सी, एक, दो और तीन। विकल्प डी, केवल दो और तीन। सही उत्तर है विकल्प बी, केवल एक और दो। उत्तर की व्याख्या। आईएसए की स्थापना भारत की पहल के बाद हुई थी। इसकी शुरुआत संयुक्त रूप से पेरिस में 30 नवंबर 2015 को संयुक्त राष्ट्र जलवायु सम्मेलन के दौरान कोप 21 से अलग भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और फ्रांस के तत्कालीन राष्ट्रपति ने की थी। ये संगठन कर्क व मकर रेखा के बीच स्थित राष्ट्रों को एक मंच पर लाएगा। ऐसे राष्ट्रों में धूप की उपलब्धता बहुलता में है। अंतर्राष्ट्रीय सौर संगठन की कल्पना एक विशेष मंच के रूप में की गई है और इसका आम लक्ष्य इसके सदस्य देशों में सौर ऊर्जा और सौर उपकरणों के प्रयोग को बढ़ाने की दिशा में योगदान देना होगा। प्रश्न संख्या अठासी। निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। एक, वायुमंडल के आयतन के संदर्भ में ओजोन परत की सांद्रता लगभग 70 ppm है। दो, ओजोन की मात्रा मापने की सुविधाजनक इकाई का नाम डॉब्सन के सम्मान में डॉब्सन इकाई रखा गया है। तीन, पराबैंगनी विकिरण वृद्धि पत्तियों का आकार छोटा कर सकती है, अंकुरण का समय बढ़ा सकती है। चार, पराबैंगनी किरणों के समुद्र सतह के भीतर तक प्रवेश कर जाने से सूक्ष्म जलीय पौधे अर्थात फाइटोप्लैंक्टन्स की वृद्धि धीमी हो सकती है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या से सही है? विकल्प ए, केवल एक और दो। विकल्प बी, केवल दो, तीन और चार। विकल्प सी, केवल एक, दो और चार। विकल्प डी, केवल एक और चार। सही उत्तर है विकल्प बी, केवल दो, तीन और चार। उत्तर की व्याख्या, ओजोन परत की खोज ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय के प्रोफेसर गॉर्डन डॉब्सन ने वर्ष उन्नीस में की थी। वायुमंडल के आयतन के संदर्भ में ओजोन परत की सांद्रता लगभग 10 ppm है। ओजोन परत पर्यावरण की रक्षक है। ओजोन परत हानिकारक पराबैंगनी किरणों को पृथ्वी पर आने से रोकती है। ओजोन परत में छिद्र हो जाने के कारण सूर्य की हानिकारक पराबैंगनी किरणें और रेडियो विकिरण धरती तक पहुँच जाते हैं तथा जीव जंतुओं एवं वनस्पतियों पर अपना कुप्रभाव छोड़ते हैं। सूर्य की पराबैंगनी किरणें वायुमंडल में विद्यमान सीएफसी को तोड़ देती हैं तथा अलग हुई क्लोरीन एवं फ्लोरीन ओजोन गैस के अणुओं को ऑक्सीजन में विघटित कर देती है। प्रश्न संख्या उनब्बे। हाल ही में ब्लू इकोनॉमी का समाचार पत्रों में उल्लेख किस संदर्भ में किया गया? विकल्प ए, ब्लू इकोनॉमी के तहत नए उद्यमों को बढ़ावा देने के लिए सरकार की ओर से प्रयास किया जाएगा। विकल्प बी, ब्लू इकोनॉमी के तहत अर्थव्यवस्था समुद्री क्षेत्र पर आधारित होती है। इसमें पर्यावरण की सुरक्षा को भी ध्यान में रखते हुए डायनेमिक बिज़नेस मॉडल तैयार किए जाते हैं। विकल्प सी, ब्लू इकोनॉमी के तहत लगातार विकसित किस्मों, मूल्यवर्धित उत्पादों, उत्पादन और संरक्षण तकनीक का विकास किया जाएगा। विकल्प डी, ब्लू इकोनॉमी के तहत द्विमासिक मौद्रिक नीति में नीतिगत दरों, आरक्षित नकदी अनुपात, निवल मांग एवं मियादी देयताओं को अपरिवर्तित रखा जाएगा। सही उत्तर है विकल्प बी, ब्लू इकोनॉमी के तहत अर्थव्यवस्था समुद्री क्षेत्र पर आधारित होती है। इसमें पर्यावरण की सुरक्षा को भी ध्यान में रखते हुए डायनेमिक बिज़नेस मॉडल तैयार किए जाते हैं। उत्तर की व्याख्या, वर्ष 2010 में आई गुंटर पॉली की किताब the blue economy 10 years 100 innovations 100 million jobs में पहली बार ब्लू इकोनॉमी के कॉन्सेप्ट को महत्व मिला। ब्लू इकोनॉमी के तहत अर्थव्यवस्था समुद्री क्षेत्र पर आधारित होती है। इसमें पर्यावरण की सुरक्षा को भी ध्यान में रखते हुए डायनेमिक बिज़नेस मॉडल तैयार किए जाते हैं। ब्लू ग्रोथ के ज़रिए संसाधनों की कमी और कचरे के निपटारे की समस्या का समाधान किए जाने की कोशिश होती है। इसमें टिकाऊ विकास को भी सुनिश्चित किया जाता है, जो बड़े पैमाने पर मानव कल्याण की ओर केंद्रित होता है। प्रश्न संख्या नब्बे। भारत में कोयला खनन में महत्वपूर्ण घटनाएँ निम्नलिखित हैं। एक, रानीगंज में कोयले का प्रथम उत्पादन। दो, कोल इंडिया लिमिटेड की स्थापना। तीन, कोयला खानों का राष्ट्रीयकरण। चार, नेवेली लिग्नाइट कॉरपोरेशन लिमिटेड की स्थापना। उनका सही समय अनुक्रम है। विकल्प ए, एक चार तीन दो। विकल्प बी, दो एक तीन चार। विकल्प सी, दो एक चार तीन। विकल्प डी, दो एक चार तीन। सही उत्तर है विकल्प ए, एक चार तीन दो।
उत्तर की व्याख्या, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने 1774 में दामोदर नदी के पश्चिमी किनारे पर रानीगंज में कोयले का वाणिज्यिक खनन आरंभ किया। सरकार की राष्ट्रीय ऊर्जा नीति के तहत भारत की कोयला खानों को 1970 के दशक में दो चरणों में पूर्ण रूप से राष्ट्रीय नियंत्रण में लिया गया। कोकिंग कोयला खान अधिनियम 1971 सरकार द्वारा 16 अक्टूबर 1971 को लागू किया गया, जिसके तहत इसको, टिस्को और डीवीसी के कैप्टिव खानों के अलावा भारत सरकार ने सभी 226 कोकिंग कोयला खानों का प्रबंधन अपने हाथ में ले लिया और उसे 1 मई 1972 को राष्ट्रीयकृत कर दिया। प्रश्न संख्या इक्यानवे। गूगल टैक्स के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। एक, ये गूगल द्वारा ऑनलाइन विज्ञापन पर लगाया जाने वाला टैक्स है। दो, इस तरह के कर पहले से ही आर्थिक सहयोग और विकास के लिए संगठन अर्थात OECD और यूरोपीय देशों में मौजूद हैं। उपर्युक्त में से कौन सा या से कथन सही है? विकल्प ए केवल एक, विकल्प बी केवल दो, विकल्प सी एक और दो दोनों, विकल्प डी ना तो एक और ना ही दो। सही उत्तर है विकल्प बी केवल दो। उत्तर की व्याख्या, गूगल जैसी कंपनी हर सर्च और ऑनलाइन विज्ञापन पर पैसा कमाती है। सरकार की कोशिश है कि कंपनियों को इंटरनेट पर विज्ञापनों से होने वाले फायदे पर वो टैक्स लगाए। जो भी भारतीय कंपनियां अब गूगल और फेसबुक पर विज्ञापन देंगी, उन्हें टैक्स के रूप में पैसे सरकार को देने पड़ेंगे। यूरोप के कई देशों में सरकारें ऐसा ही टैक्स लगाती हैं। सरकार की अप्रत्यक्ष कर की सबसे बड़ी संस्था Central Board of Excise and Customs कई महीनों से इसकी तैयारी कर रहा था। प्रश्न संख्या बयानवे। थार मरुस्थल के पश्चिमी भारत में स्थित होने की सर्वाधिक तर्कसंगत व्याख्या है। विकल्प ए, अवरोध जो अरावली के द्वारा उन वर्षावाही पवनों को उपस्थित किया जाता है जो गंगा घाटी की ओर जाते हैं। विकल्प बी, गर्मी के द्वारा नमी का वाष्पीकरण। विकल्प सी, राजस्थान के उत्तर की ओर किसी पर्वत की अनुपस्थिति। विकल्प डी, ये कि दक्षिणी पश्चिमी मानसून द्वारा लाई गई नमी शुष्क ऊपरी वायुधारा द्वारा अपचालित कर दी जाती है। सही उत्तर है विकल्प सी, राजस्थान के उत्तर की ओर किसी पर्वत की अनुपस्थिति। उत्तर की व्याख्या, ढाल के आधार पर थार मरुस्थल को दो भागों में बांटा जाता है। उत्तरी भाग जिसका ढाल पाकिस्तान के सिंध प्रांत की ओर है और दक्षिणी भाग जिसका ढाल कच्छ के रण की ओर है।
इस क्षेत्र की अधिकांश नदियाँ निम्न वर्षा, अत्यधिक ताप द्वारा वाष्पीकरण और किसी हिमनदीय उद्गम के अभाव में वर्षावाही होती हैं। अर्थात इन नदियों में केवल वर्षा के मौसम में ही जल पाया जाता है। यहाँ की अधिकांश नदियाँ प्रश्न संख्या तिरानवे। दक्कन ट्रैप से संबंधित निम्न वक्तव्यों पर विचार करें। एक, क्रिटेशियस से इयोसिन तक प्रायद्वीपीय भारत में तीव्र ज्वालामुखी क्रिया हुई। दो, ज्वालामुखी लावा क्षैतिज परतों के रूप में फैल गया, जिसने पहले से मौजूद स्थलाकृति की अनियमितताओं को भर दिया। तीन, ट्रैप प्रदेश में शंक्वाकार पहाड़ियाँ तथा विस्तृत समतल धरातल मिलते हैं। उपर्युक्त में से कौन सा या से कथन सही है? विकल्प ए, एक तथा दो सही है। विकल्प बी, एक, दो और तीन सही हैं। विकल्प सी, दो और तीन सही हैं। विकल्प डी, एक और तीन सही हैं। सही उत्तर है विकल्प बी, एक, दो और तीन सही हैं। उत्तर की व्याख्या, ज्वालामुखी से निकले बेसाल्ट की कई क्रमिक परतों को ट्रैप कहा जाता है। महाराष्ट्र में सर्वप्रथम क्रिटेशियस काल में दरारी उद्गार से बेसाल्ट का जमाव हुआ। इस बेसाल्ट परत के ऊपर अपक्षय के कारण काली मिट्टी बढ़ी, जिस पर वनस्पति एवं जीवों का विकास हुआ। इयोसीन काल में पुनः ज्वालामुखी से निकले बेसाल्ट लावा की दूसरी परत फैल गई। पहली एवं दूसरी परतों के बीच को अंतरट्रैपीय संस्तर कहा जाता है। पुनः तीसरी बार ज्वालामुखी से निकले बेसाल्ट की परत तीसरे एवं नवीनतम ट्रैप का निर्माण किया। दूसरे तथा तीसरे ट्रैप के मध्य भी वनस्पति एवं जीव दबकर जीवाश्मीकृत हो गए। पृष्ठ संख्या 132। प्रश्न संख्या चौरानवे। अंतर्राष्ट्रीय क्षुद्र ग्रह दिवस अर्थात इंटरनेशनल एस्टेरॉयड डे निम्नलिखित में से किस दिन मनाया जाता है? विकल्प ए दो मई, विकल्प बी तीस जून, विकल्प सी दस जुलाई, विकल्प डी पच्चीस अगस्त। सही उत्तर है विकल्प बी तीस जून। उत्तर की व्याख्या, प्रत्येक वर्ष 30 जून को अंतर्राष्ट्रीय क्षुद्रग्रह दिवस मनाया जाता है। संयुक्त राष्ट्र ने क्षुद्र ग्रह अर्थात एस्टेरॉयड के खतरे को लेकर जागरूकता बढ़ाने के लिए 30 जून 2017 से अंतर्राष्ट्रीय क्षुद्रग्रह दिवस मनाने की घोषणा की थी।
प्रश्न संख्या पिचानवे। निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन भारत के संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची का सही वर्णन करता है? विकल्प ए, इसमें राज्यों और संघ राज्य क्षेत्रों का वर्णन से संबंधित उपबंध अंतर्विष्ट है। विकल्प बी, इसमें जम्मू कश्मीर के संबंध में उपबंध की रूपरेखा अंतर्विष्ट है। विकल्प सी, इसमें पंचायतों के अधिकार, प्राधिकार और दायित्व की जानकारी दी गई है। विकल्प डी, इसमें नगरपालिकाओं के अधिकार, प्राधिकार और दायित्व से संबंधित जानकारी अंतर्विष्ट है। सही उत्तर है विकल्प सी, इसमें पंचायतों के अधिकार, प्राधिकार और दायित्व की जानकारी दी गई है। उत्तर की व्याख्या, भारतीय संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची को तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा उन्नीस में जोड़ा गया था। इस अनुसूची में उनतीस विषय शामिल हैं। इस अनुसूची में पंचायत की शक्तियाँ, ग्रामीण विकास, गरीबी उन्मूलन, बाज़ार, सड़क और पीने का पानी जैसे ज़रूरी विषय शामिल हैं। प्रश्न संख्या छियानवे। निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। एक, अतारांकित प्रश्न ऐसा प्रश्न होता है जो मौखिक उत्तर पाने के इच्छुक किसी सदस्य द्वारा सभा में पूछा जाए और जिसका विभेद तारांक लगाकर किया जाए। दो, किसी ऐसे तथ्यपूर्ण मामले जिसके संबंध में प्रश्नकाल के दौरान उत्तर दिया गया हो, को और स्पष्ट करने के प्रयोजन से सभापति द्वारा बुलाए जाने पर किसी सदस्य द्वारा पूछा गया प्रश्न अनुपूरक प्रश्न कहलाता है। तीन, अल्प सूचना प्रश्न वे हैं जिनका कोई सदस्य पूरे चौदह दिनों से कम अवधि के भीतर मौखिक उत्तर चाहता है। कूट, विकल्प ए, एक और दो, विकल्प बी, दो और तीन, विकल्प सी, केवल तीन, विकल्प डी, एक और तीन। सही उत्तर है विकल्प बी, दो और तीन। उत्तर की व्याख्या, अतारांकित प्रश्न वे प्रश्न हैं जिनके लिखित में संबंधित सदस्य को उत्तर दिए जाएँगे। संसद में किसी विषय पर दिए गए जवाब के स्पष्टीकरण के लिए अनुपूरक प्रश्न पूछा जाता है, यानी जिस विषय पर जवाब दिया जा चुका है, उसमें किसी तरह का स्पष्टीकरण चाहने के लिए अनुपूरक प्रश्न पूछा जाता है। अल्प सूचना प्रश्न वे हैं जिनका कोई सदस्य पूरे चौदह दिनों से कम अवधि के भीतर मौखिक उत्तर चाहता है। प्रश्न संख्या सत्तानवे। उत्तरी सेंटिनली जनजाति के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें।
एक, वे विशेष रूप से कमज़ोर आदिवासी समूहों में से एक हैं। दो, वे छत्तीसगढ़ के दंडकारण्य क्षेत्र के निवासी हैं। उपर्युक्त कथन या कथनों में से कौन सा या से सही है? विकल्प ए, केवल एक। विकल्प बी, केवल दो। विकल्प सी, एक और दो, दोनों। विकल्प डी, उपर्युक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर है विकल्प ए, केवल एक। उत्तर की व्याख्या। उत्तरी सेंटिनली अंडमान द्वीप समूह के उत्तरी सेंटिनल द्वीप की एक आदिवासी जनजाति है। ये एक शिकारी फर्मर समाज है जो शिकार करके मछली पकड़कर और जंगली पौधे एकत्रित करके रहता है। इस जनजाति में अभी तक खेतीबाड़ी या आग उत्पादन नहीं देखा गया है। प्रश्न संख्या अठानवे। राष्ट्रीय सांस्कृतिक दृश्य श्रव्य अभिलेखागार अर्थात एनसीएए परियोजना के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। एक, राष्ट्रीय सांस्कृतिक दृश्य श्रव्य अभिलेखागार अर्थात एनसीएए परियोजना को विश्व का पहला विश्वसनीय डिजिटल भंडार का प्रमाण पत्र प्राप्त हुआ है। दो, एनसीएए का मूल उद्देश्य विद्यार्थियों की रचनात्मकता और विशेषज्ञता को बढ़ावा देना, startup India, stand up India अभियान के लिए आधार तैयार करना, शासन और जीवन की गुणवत्ता में सुधार के लिए समाधान सुझाना और नागरिकों को भारत की ज्वलंत समस्याओं के समाधान में नवीन सुझाव देने के लिए आमंत्रित करना है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या से सही है? विकल्प ए, केवल एक। विकल्प बी, केवल दो। विकल्प सी, एक और दो, दोनों। विकल्प डी, ना तो एक और ना ही दो। सही उत्तर है विकल्प ए, केवल एक। उत्तर की व्याख्या। संस्कृति मंत्रालय की राष्ट्रीय सांस्कृतिक दृश्य श्रव्य अभिलेखागार अर्थात एनसीएए परियोजना को विश्व का पहला विश्वसनीय डिजिटल भंडार का प्रमाण पत्र प्राप्त हुआ है। प्रश्न संख्या निन्यानवे। भारतीय सांस्कृतिक संबंध परिषद के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। एक, भारतीय सांस्कृतिक संबंध परिषद का संबंध संस्कृतियों के समन्वय, अन्य देशों के साथ रचनात्मक संवाद से है। दो, इसकी स्थापना स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद द्वारा 1950 में की गई थी। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या से सही है? विकल्प ए, केवल एक। विकल्प बी, केवल दो। विकल्प सी, एक और दो, दोनों। विकल्प डी, ना तो एक और ना ही दो।
सही उत्तर है विकल्प ए, केवल एक। उत्तर की व्याख्या। भारतीय सांस्कृतिक संबंध परिषद की स्थापना स्वतंत्र भारत के प्रथम शिक्षा मंत्री मौलाना अबुल कलाम आज़ाद द्वारा 1950 में की गई थी। परिषद का उद्देश्य भारत के विदेशी सांस्कृतिक संबंधों से संबंधित नीतियाँ और कार्यक्रम तैयार करना और उनके कार्यान्वयन में भागीदारी करना, भारत और अन्य देशों के बीच सांस्कृतिक संबंधों और पारस्परिक समझ को बढ़ाना और मजबूत करना, अन्य देशों और लोगों के साथ सांस्कृतिक आदान प्रदान को बढ़ावा देना, संस्कृति के क्षेत्रों में राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय संगठनों से संबंध स्थापित करना और उन्हें विकसित करना और ऐसे कदम उठाना है जो इन उद्देश्यों को आगे बढ़ाने के लिए आवश्यक हों। प्रश्न संख्या सौ। हाल ही में किस संस्था ने कोविड 19 से बचने के लिए एक व्यवहार परिवर्तन अभियान navigate the new normal launch किया? विकल्प ए, नीति आयोग। विकल्प बी, केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण। विकल्प सी, आईसीएमआर। विकल्प डी, यूजीसी। सही उत्तर है विकल्प ए, नीति आयोग। उत्तर की व्याख्या। जून 2020 में नीति आयोग ने कोविड 19 से बचने के लिए एक व्यवहार परिवर्तन अभियान navigate the new normal launch किया है। Bill and Melinda Gates Foundation इस अभियान के लिए एक भागीदार है। इसका उद्देश्य देश में एक उपयुक्त कोविड 19 सुरक्षित व्यवहार विकसित करना है, जैसे कि लोगों को अपनी दिनचर्या के एक हिस्से के रूप में मास्क पहनने के लिए अनुकूल बनाना। पृष्ठ संख्या 133। पृष्ठ संख्या 133 से लेकर 138 तक इन प्रश्नों के उत्तरों की व्याख्याएं दी गई हैं। ये व्याख्याएं पहले ही प्रश्नों के साथ दी जा चुकी हैं। पृष्ठ संख्या एक सौ उनचालीस।